जयाय जय भद्राय हर्यश्वाय नमो नमः नमो नमस सहस्रांशो आदित्याय नमो नमः आदित्याय नमो नमः मंत्री राज्शकर जी की जय हो सदानन क्या है क्या मैं सश्मुझ गांदी जी के उद्से में आया हूं ऐसा सोच रहे हो क्या तुपर काय के लिए आया हो गांदी जी के साहरे करोडों रुपे कमाने के लिए आया हूं वो कैसे है सुन, कांट्रेक्ट के जरिये तुमने अभी ते कितना कमाया है अरे अभी इसमें मैं क्या वदा हूं सीमेंट में घोटाला करके यही करीब करीब 30 लाख रुपए और दो नंबर में घर बना बना के करीब 20 लाख रुपए यहने कुल मिला के लाखों का गोलमाल किया है हाँ बदा आपकी देया है लेकिन अब करोडों का मौखा मिला है क्या गिरना मत इदर आजा इदर ड्याम का जो प्रोजेक्ट है उसके सैंक्शन की बात मैंने दिल्ली की फाइल में खुद अपनी आँखों से देखी है तब वो कांट्रेक हमें मिल जाएगा ना बन लाखों का हिदाब किताब हो जाना चाहिए बाप रे कांट्रेक्ट में तु पैसा कमाना ही वाला ना जो मैं बोलता हूँ कर भाई ये अगर ये सारा इन्याम मैं कर दूँगा तो वो कांट्रेक्ट मुझे ही मिलेगा ना तु जैसे मुर्खों को मैंने अपना कांट्रेक्ट बना के रखा ये मिरी गलती है जो बोलता हूँ करना अर्सुन उसमें अपना फिफ्टी फिफ्टी होगा समझ गया अर्सुन सुईज बैंक में अरे क्या केरी हो मैं कभी भूला हूँ गया आप चिंता मत कीजिए रोड के किनारे किनारे समर लीजिए हमारे पाइपों की लाइन लगे जाएगी सुन राकेश जी साब जी पता नहीं क्यों मुझे इसमें कुछ गड़बर लग रही है तुम्हें काम करो जी बोलिया तुम डीसीपी को जा के बता दो जी बहुत अच्छा कॉंट्रेक्टर ने गोटाला क्या है उन्हें बता दो ठीक है साब जी सदानन जी इन पाइपों को आप ही यहां लेकर आये आप क्या बात कर रहे है मैं नहीं लाओंगा तो और भला यहां कौन ला सकता है वाईसे भला इसका कांट्रेक्ट और किसको मिलने वाला है आप शायद मेरे बात नहीं समझे मेरी बिना इजाज़त के आप यह पाइपे यहां लेकर क्यों आए भाईये इस प्रोजेक्ट का जब आप टेंडर निकालेंगे तो इसका कांट्रेक्ट तो मुझे ही मिलने वाला है ना बस इसी ले लेकर आगया अच्छा यह आपके होंगे किसी जोतिश ने बताया जी हां बताया मेरी देखाएं देखकर बताया कि यह कांट्रेक्ट मेरे नाम पर चप गया यह ऐसा बताया बहुत बड़ा जोजित है शट अप तुम्हें कांट्रेक्ट नहीं मिलेगा सजा मिलेगी जेल की सजा और मुझे चिर्कुट हो पागल लगते हो किसी और की बात मुझे सुना रहा हो जब थोड़ी दिर में डीसीपी यहां पहुँच जाएंगे खुद समझ जाओगे भाईए इंजीनियर साब ने तो बहुत बड़ा काम कर दिया है अगर यह जिन्दा रह गया तो यह कॉंट्रक्ट हमें नहीं मिलेगा ऐसा करो इसे सुला दो खप्या मिलेगे खप्या हुण कि अधिर आधिर है पॉलिस प्रताब राओ जी है आई ये बैठिए ना कोई बात ने मैं से ठीक हूं क्या बात है कैसे आना हुआ मैं किसी को गिरफतार करने के लाया हूँ यहां तो जनता के सेवक हैं जनता के साथ धोका करने वाला कोई नहीं है जिसका जमीर मार जाता है वो लोगों के साथ धोका ही करता है परताब रावजी, मेरे बारे में जानते हो ना, जब मैं पैदा हुआ था, मा My Neen पुकार रहा था, आहिमसा आहिमसा पुकार रहा था, मैं वैसा गांधिवादी हूं गांधी बाद बोलने वाला हाथ में ब्रैंडी का ग्लास लेकर मुझे गांधी का पार्ट सिखा रहा है वो भी मंत्री की कुर्सी पर बैठ कर रही ये अजाना की समय कौन दी बात करने के लिए आप आएं प्रोजेक्ट असिस्टन इंजिनियर का किसी ने बड़ी बेराहिमी से खोन कर दिया है बेजर बहुत अच्छा इंसान था तैरा माला लेका ना अपने टेंडर को पास कराने के लिए ही सजाना जी वहां गये थे ना लेकिन उस इंजिनियर ने वो कांट्रेक्ट तुम्हें देने से साफ इंकार कर दिया यह यह सब विपक्ष की चाल है लेकिन मुझे वहां किसी नाम का पहला शब्द मिला है क्योंकि इस असेस्टन इंजिनियर ने दम तोड़ने से पहले अपने खोन से एक नाम लिखा क्या नाम लिखा राजा इसे दो अक्षर लिखे राज शेकर भी हो सकते हैं या आपने अपने एक इसी आपनी के जरियास का खून कराया है अच्छा डीसीपी साब राजा इसका मतलब यहने के मैं ही हूँ राजा गणेश हो सकता है, राजा गोपाल हो सकता है, राजा वर्मा हो सकता है, ऐसे कितने ही नाम इस राजा से बन सकते हैं। भाई ये, ये DCP तो हमें धमकी दे के जा रही है, तुम सोचने में अपना टाइम खराब मत करो, जो इंजिनियर मरा है उसकी जगा पर हमरा आत्मी होना चाहिए, समझो हो गया, मुझे अभी याद आ गया, मेरा जो साला है ना, उसने इंजिनरिंग तीना टाइम में पास की है हमें किसी पड़े लिखे इंजिनियर की ज़रूरत नहीं है, हमारी बात मानने वाला इंजिनियर चाहिए, तब तो डैम का कॉंट्रेक्ट जड़ से लिखन जाएगा न, इसकी चिंता तुम क्यों करते हो, देश का नुकसान, जनता का नुकसान, और इतना ही नहीं, उस सीट का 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 निन्हैं लिखना हुआ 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 है भाई सब हमेशा नास्ते पर आजाते आजाबी तक आये नहीं वो कभी ऐसे नहीं करते यो और करेक्ट भाईया आपका भाईया कभी जबान से नहीं बदलता लेकिन तू है कि बीना लता के ही नास्ता करने के लिए बैठ गया शरम नहीं आते अरे नहीं नहीं बस ऐसे ही बैठो जल्दी बैठो बैठो बैठी लता भाईया लता पर हमारा लाट प्यार ज़्यादा हो गया है कल जब कहीं उसकी शादी हो जाएगी तो हमें बहुत रोना बढ़ जाएगा याद रखना बैठी फाइनल एर के बाद तुम कॉलेज चोर के पताने कहां चले गए मेरी मन को कुछ भी अच्छा नहीं लगता जब भी मैं तुमारा फोटो देखती हूँ बस देखते रहने का मन करता है अब हम कब मिलेंगी डिया बैठी लता अरे पापरे डाडी का हो बैठी पॉन में भी छड़ेों के बाद करेंगे आरे वो हमारा साधानन है ना कांट्रेकेर वे अपने साले को तुमारेा पास भीज रहा है कर वहां पिंटर्विव है ना उसे सलग कर लेना लेकंन उस पोश्ट के लिए तो मेरिट मेरिट अगर नोकरी देनी होती तो फिर हम लोगों की क्या दौद है जो कहाँ वह करो ठीक है सर ठीक है किसका फोन है मंत्री राजश्यकर जी का सदानन्द के सारे को नौकरी देने के लिए फोन किया है तो हां कर दिया क्या अब उनके बाद को भरा कैसे टाल सकते हैं तेरे घर का खाना तो मेरे लिए हराम है अरे आप बैठे न दाओ जी डैडी मुझसे पूछे बिना किसी को भी नौकरी नहीं देंगे तुम्हारी बात पर रेकिन करो मैं अतना पागल नहीं हूँ अगर यह जर्फोक है तो इसके मन में जो आयक करे रुकी डैडी मैं आपको एक आइडिया दू जो भी मेरिट में नंबर वन हो उसको नौकरी दे दू उसके बाद अगर पूछें तो क्या देना मेरी यादश्त कम है आपने जिस लड़के का न मंचरी जी के रेकमडेशन पर आया है हाँ वो तो दिग रहा है ना जुम्हें से तकलीफ है हमारे मूप और सिक्रेट का दुआ फेक्त है हमने तुम्हें सिलेक कर लिया है जाओ और नेक्स्ट गुद मॉर्णिंग एवरिबड़ी गुद मॉर्णिंग प्रित्वी किसका चकर काटती है ये बता भूमी की चकर काटने की रफ्तार क्या है एक घंटे में पचास मिल आज दुनिया में कौनसा फुटबल का प्लेयर मशूर है बहु चर्चित बेखम इंजिनियर का काम क्या होता है बिना किसी स्वार्थ के देश की उन्नती के लिए अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट बनाना योजनाओं को साकार करके देश के इंफ्रस्ट्रक्चर को सफल बनाना पहले विश्व युद्ध का कारण कौन है वो एक बाक्टरों की लापरवाही से बेश्मार लोगों की जाने चली गई यहां तक कि उसके बाद जो लोग पैदा हुए वो कई कमियों के साथ पैदा हुए लेकिन जिन देशों ने हमले किये वो अपने आप में हीरो बन गए इसलिए इसके लिए साइंटिस्ट जिम्मेदार है आपके पिताजी कौन है? में पूछ रहे हो, प्रित्वी और सूर्य के सवाल पूछ रहे हो, और फिर फुटबॉल कुन खेलता है? क्यों? किसी इंजीनियर की योग गिता का इसी से देखी जाती है? मेरी आप से कोई अपेक्शन नहीं है, आपके हर बात पर भाशन देने वाला मैं कोई नेता नहीं ह में अपके हर सवालों का हट से जवाब दे दूँ, हम अच्छी तरह जानते हैं कि डिगरी पाने के बाद हमें दक्ये खाने पड़ेंगे, क्यों? इस देश की धरती हमारी माता है, हमारे देश का किसान धरती मा की पूजा करता है, सर, महात्मा गांधी ने हमारे देश को पूछा था मैं उसका जवाब देना नहीं चाहता था, लेकिन अब जवाब दे कर जाओंगा, मेरे पिताजी कौन है यही आपने पूछा ना, है इस लायर, है इस चीटर, अपने बीबी और बच्चे को छोड़ को भागने वाला एक बुजदिल इनसान, और उसी के खून से जन्म पाया है मैंने, लेकिन एक बात आप अच्छी तरह जान लीजिए, कि मुझ में उसके संसकार नहीं है, इस देश में आज भी महात्मा गांदी को पूछते हैं, गौट से को नहीं पूछते हैं। वेज़ती होती है, इसका कारण यही है, हमें इसने कहीं का नहीं छोड़ा है, इसके बाद भी हमारे घर में इस आदमी की तस्वीर क्यों? अगर इस आदमी की तस्वीर भी आ रही, तो हमारे लिए जीना तो दूर, मरना भी दुस्वार हो जाएगा। भार्गव, यह तुम क्या कर रहे हो, यह तो बहुत पहले करना चाहिए था, तू अपनी मा को अपनी आखों के सामने विद्वा बना दे बेटे, मा, भार्गव, मंगल सुत्र पहनने वाली मुझे जब कोई गुस्ता नहीं है, तो तुझे क्यों? मेरे माथे में सुन्दूर है, और कले में मंगल सुत्र, आज पिये दोनों सही सलामत है उसके विए, तुम्हारे पिताची महान है बेटे, मैं उनका अपमान कभी नहीं सह पाऊंगी। क्या बात है, बड़े बड़े स्लोक बोल रहा है, इसका मतलब क्या है? जो पाप रहीत होते हैं, वो भगवान का अवतार होते हैं, इसलिए बिना किसी के रिकमेंडेशन के मुझे कोई नौकरी मिले ऐसा नहीं लगता, ये भी उसी में शामिल है। पाया, तुझे कोई बड़िया नौकरी मिले कि ऐसा हमने सोचा है, अब इतना पढ़ लिखकर, तु आटो चलाए मैं बिल्कुल नहीं चाहूंगा, बिल्कुल नहीं। रोजाना रोट पे आटो चलाते हुए किन-किन बातों का सामना करना पड़ता है, ये मैं अच्छी तरह से जानता हूँ। क्यों क्या होगा। खुन खराबा। लगता है तुम भी इतिहास से वाकिप हो, इसलिए खुन खराबे की बात कर रहे हो। क्यों रे, मैं सिरियास के बोल रहा हूँ, तुझे मजाग लग रहा है। और नहीं तो क्या, हमारे पास के बाप दादाओं की जायदाद है। रोज पानी पिने के लिए, रोज कुवाँ खोदना पड़ता है। ठीक है, ठीक है, तेरी बाते माँ सुन लेकि जाके हाथ मों दोले। अरे भाया, ये तो रोज आना की आदत हो गई है। तो मुझे भी डाट ले। तुम्हें क्यों? तुम्हारी पर्मिशन के बिना अपने पुराने कॉलेज में जो फांक्शन है, उसमें तुम्हें वर्दान दोगे, ऐसा कहकर आया हूँ। तुम्हें वर्दान देने के लिए मैं का शंकर महादेव हूँ। मा नहीं दूगा, जाओ। ऐसा मत बोलो। मेरे बात मान, ये ड्रमा तो कर ले। करूंगी, मेरे साथ में कौन होगा। देख, हमने कुछ लड़कों को सिलेक किया है, जरा इसे देख। ये, थोपड़ा तो देख इसका। तो फिर ये, ये तो एकदम भोंदू है, अच्छा ये वाला। बापरे, इसका तो दिमाग ही नहीं है। ये फाल तो फोटो क्यों दिखा रही है, असले वाला फोटो दिखा ना। भारगव ऐसे मत बैट, मेरी बात मान लेना, मान लेना। मैं नहीं मानूँगा। भारगव प्लीज मेरे बात मान लेना। मैंने कह दिया ना। माजी ये बास क्यों आ रहे, खाना जल गया क्या। नहीं बेटी। ये लू सब्जियों। मेरी अच्छी बेटी। शंकर तुझसे शादी करके तुझे अपनी पलकों पर बिठा के रखता है वो। ये में तेरे हाथ जोडता हूं, मेरी बात मान लेना। जिस कॉलेज से मैंने गोल्ड मेडल पाया है। उसी कॉलेज के प्रिंसिपल आजकल वहाँ पर प्रिंसिपल है। मैं नहीं आऊंगा। मेरी इजेट चली जाएगी। मेरी बात मान लेना। तुम हो तुम इहां कम आई जब तुम भाईया को मनाने की कोशिश में थे तब मैं बजार से आई जब तुम भाईया के सामने हाथ जोड रहे थे तब मैं अंदर किचल में थी और जब आप भाईया के पैर पकड़ रहे थे तब मैं यहां थी देखो तुम मेरी अच्छी पत् लटा आप तो मानोगे ना चेचचचच लटा हो या पीता हो प्रिंसिपल प्रिंसिपल हैं सही कहा सही कहा मैं कहा जाओ भगवाल के टिकट ले लिए क्यों लोगों से पैसे कमाने के लिए दें यहार उस ड़ामे से जो पैसे आएंगे अनात आश्रूमे दे देंगे अरे सुन, जरा सामने आ, छे-छे, अच्छा नहीं लगेगा, वो सामने है, मैं अंदर जा रही हूँ, अबे सुन, मंग तो करता है कि मैं तुझे, अगर तु इस तरह से पैसों के ऐसे प्रोग्राम पर खर्च करता रहेगा तो खाने के लाले पढ़ जाएंगे, ये साथ आक् तू क्या पुछे मुझे से पुटिया का रास्ता भर्पूर जवानी है, मेरे पास रपजा, ग्रहस्त जीवन से भी बड़ी क्या है पुजा विश्णू का हो मैं भग, देदूं का आश्राब तुझे, सुन का मुक नारी सुन, आस मेरे राख, मुझे को क्या तेरी नश्वर जवानी से का करेंगा विश्प विष्योव पत्ली कबर को देखना, अपनी बाहों के धेरे में हमीजे बाद ना अपनी तपस्यों क्या को छोड़़ दूँ क्या? मार्घ का मैंने पूंचा, बता ख्रमा करो मुझे को आजाप बताती हूँ मैं तुझको, असली तपस्या क्या होती है? अपनी तपस्या छोड के तो योवन का रस्पी के तो दे हई काम से भरी नारी ये नारी भगवन बच्चा पढ़ जा परे देटूंगा वना सब तुझे तू क्या पूछे मुझे से कुटिया का रास्ता भरबूर जवाने है मेरे पास रुक जा मुझे को क्या तेरी नश्वर जवानी से का ऐसी जवानी फिर न मिलेगी सोच ले मेरा दिले तुझ पर आया ले ले मुझे को भाव में साथू संतों से क्यू करती है ऐसी बात पाप लगेगा तुझे को नारी मैं नहीं हूँ ऐसा पाके मुझे को तेरा जिवन हो जाएगा स्वर्द समान देख मिरा भर पूर योवन भूल जाएगा भक्ती को ची कैसी बात करती तू ये नारी दूर जा मुझसे मोहमेन डाल जाने भी दे तपस्या भंग करना तू क्या पूछे मुझसे कुटिया का रास्ता हर पूर जवाने है मेरे पास रुख जा मुझको क्या तेरी नशुवर जवानी से का वह लड़का सिविल की पड़ाई में तो ठीक है लेकिन फाइन आर्ट्स में भी बहुत अच्छा है डाड़ी भारगव को जानते हैं आज वह इंटर्वी के लिए था वही मिला था मेरिट पर अगर देखा चाहे तो नौकरी उसे ही मिलनी चाहिए तो क्या तो ने उसको नौकरी नहीं दे वह मंत्री जी का लड़का आगे था न मेरे डाड़ी कभी कोई गलती नहीं करते हैं ताओ जी इनके सामने कोई भी वी आईपी कुछ भी नहीं है यह जित पे आ जाएं तो किसी को भी बाहर निकाल देते हैं आप देख लिजे आभी मिनिस्टर को फोन करेंगे तू क्या है तेरी आउकाद क्या है तूने जिस लड साल कुमरे अभी तुमको याद कर रहे थे क्या हुआ हमारे केंडिडेट को नौकरी मिल गई ना आइम सॉरी सर नहीं मिली यह बताने के लिए मैंने फोन किया है क्या जी हाँ वो लड़का उस नौकरी के लाइक बिलकुल नहीं है इस दिये मैंने पास नहीं किया उससे कहना लेकिन उसने हमारी बात को क्यों नहीं माना पता नहीं क्यों अगर उसे अपना काम निकलवाना है तो किसी दारूडिये को पकड़ना होगा है जमुरे जी गुर्देव अभी बढ़ कर देना हूँ अरे काली दास तु यहा है चलो मिल तो गया तु कहां मर गया था रहे तुझे तो ढूड़ते ढूड़ते मैं मर गया यह क्या तेरी बुद्धी ब्रस्ट हो गई है क्या जो पेड़ के रीचे ताली पी रिया एक यारी मैं लगा हूँ लेकिन तुम यहां क्यों आए राज शेकर जी रे तुझे एक चोड़ा सा काम सौपा है क्यूंकि यह काम बस तू ही कर सकता है तो बताओ हाथ पैर या मर्डर अरे इतना बड़ा काम नहीं है भाईए अरे वो इंजिनियर भानू परताब जी है ना उन से इस फाइल में छोड़ा दत्तकत करवाना है अगर ऐसा छोटा काम करूंगा तो इस कालिदास की प्रेस्टिज का क्या होगा जमूरे जी गुर्देयो तू जाके इस फाइल पे साइन करा के लिया मैं मुर्डर करने जा रहा हूं ठीक है गुर्देयो जम जमा के चम चमा के इंटर्वियो का क्या हूँ कोई फाइदा नहीं हूँ आज के स्रेकमेなたं के जमाने में पता निकितना सरविस एंजीनियर रोड पर है रहा है मंत तो करता है चीफ एंजीनियर का कॉलर पकड़ लूँ अच्छा मुझे छीफ एंजिनियर का ऐड्रस मालूं है सच में कॉलर प साइन कर नहीं करूंगा क्यों अब तो इस पर साइन करेगा ना मैं मर जाओंगा पर नहीं करूंगा यह बात है जो काम मुझे करना चाहिए था चाहिए को यह और कर रहा है वही तो मेरे डाड़ी है इस तरह से मत देखो पहले मेरे डाड़ी को बचाओ जाओ पही ज्स भर चाहिए । यजए सकतर पूरत बजसे के डिटल इसने प्रेड़ाऊ मेंज़ों, चल्च भाट सानला और जार बनाना दो जए जए अजए वाया ग्रफे, हैंग राफी अजए यदाना मेंज़ों, हो बिलीज़े रखेंगी ग्रूला प्लिट शर्फेंगी टेल्टा प्लिट्केर, आप प कि आड बार ़िए अजाओ जाज हाँ सुट मुझाओ जाज हुआ झाल ऐार कि आड उए हेखाँ झाल एक मुझाओ जुख हुआि एम जग कि ताज हुआ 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 कि आइप कि अच्छा विल्हाइब पारगोव यह तो अच्छा है वक्पर भरगव आ गया वरना वो कमिने जवर्जस्ती अपरिवार नहीं आपके डिपार्टमेंट पर मैं चलता हूं इंजिनियर की घर में अगर मारपीट करना गलत नहीं है तो इतना अफसूस क्यों कर रहे हो मा मैं यहीं हूं मेरे बेटे घाली फिल्मों में ऐसी फाइट करोगे तो तुमें पैसे मिलेंगे न जान जारी तुम सबको मशाख सूझ रहा है करती हूं करती हूं मा क्या हो बेटे नाजी इस बार मैरे देवी मा को बलाया तो है कहा हलो हरे तुम हो अब अब शर्ट पहन के आता हूं इन्हें क्या हो गया मैं तो बधाय देने के लिए और यह भाग गया दरसल अचानक तुम आ गई हो ना इसले शर्मा गया आप कफड़े पहन के आएगा इधर आओ इधर आओ पहले ज़र पकड़ो क्या पकड़ू माला अरे यह कवर पकड़ो ना सब लोग ताली बजाए आज के जमाने में परसे दो तो ताली बजाए जाती है आली पिली कोई नहीं बजाता अब लोग खुशी से फूले नहीं समाओगे ऐसी ख़बर में देने व उठाओगे क्या जी ऐसा नहीं है यह माला पहुना क्या बात है मेरे बेटे को माला पहुना इंहीं नौकरी मिलने पर शेक्क करते हैं शादी हो तो माला पहनाते लेकिन तुमने दोनों ना करके कुछ औरी किया है अच्छ तुम हो कौन? तुम्हारी जैठानी हो ठीक कोई ब ना दे भाइए जैराम जी की भाइए अरी बाप रही यह क्या किस सोच में दूबे हैं अरे इस पर रहे से मत बैठिये ना अरे जेल में जो गया है वो तो छुट जाएंगे ना उसके बारे मैं नहीं सोच रहा हूं फॉरिंस से मेरे छोटा भाई आया रहे यह क्या कह रहे अर बताया ना कि मंत्री जी का छोटा भाई हूं क्यों कोई नाम नहीं है है लेकिन किसी को बताता नहीं सब मंत्री जी का छोटा भाई ही कहकर बुलाते हैं इसलिए मैं सब को यही नाम बताता रहता हूं तो मंत्री जी कहा रहते हैं वो यहां नहीं दिल्ली में रहा करते हैं र हमारे भीया आ गए हैं यह मुझे जेल में डालने की बात कर रहा था अरे बेकार में ऐसा मत बोलो थ्रिल गाया बोजाएगा यह यहां क्या मंतरी जी है हलो हलो ग्लैट्टो मीटियो देखिए वह मेरा चोटा भाई है देखिए यहां आपको समझाना ठीक नहीं रहेगा जाए बताईए ना बहुत बताईए ना कि मेरी बैटरी कुछ ज्याद्धा ही चार्ज हो गई थी चल रहे चल लगता है आपने उसे सबक सिखा दिया बिना किसी केस के तुझे छुड़ा कर ले जारू यह क्या कम है चल अब वहां से आने पर रंगीले कैसे हो अमेरिका में मैं जितने भी दिन रहा है बस अपने दिल की बैटरी को चार्ज करता रहा है अरे बापरे चाहीं एड्स उगरा तु लेकी नहीं आगए एड्स अरे हो तो बहुत खतरनाग बिमारी है तु मुझे मरवा करी रहे का आप भाईया यानि आप हत्यारे हो गए अरे हां रे जरा गाड़ी रोक हम यह पाइप देख रहा है यह प्रोजेक्ट सैंक्चन होकर हमें कॉंट्रेक्ट मिलेगा सोचकर ही करोनो रुपे के पाइप लाके हमने यहां डाले हुए है तो आखिर इस काम में इतनी समस्या क्या है य हमने सोचा था कि हमें कांट्रेक्ट मिल जाएगा लेकिन बड़े इंजीनियर ने इस कांट्रेक्ट की फाइल पर साइन नहीं किये अगर ऐसा नहीं हुआ तो हमारे करोनो रुपे डूब जाएंगे तो क्या हुआ कहो तो उस इंजीनियर की वैटरी को बंप से उड़ा दू एक ने कोशिश की थी वो जेल की सलाखें गिन रहा है ये किसका आदमी है वो मेरा आदमी है तो कौन है मंत्री जी का छोटा भाई केस मंत्री का भाई है तू और किसका वही जो दिल्ली में रहा करते हैं क्यों रे मंत्री के छोड़े भाई तरह कोई नाम नहीं है क्या मेरे नहीं चारा थेशा चलता हूं। पुलिष वाले पैसों से टूट जाते हैं। आप्लीकेशन लेकर आया हूं। अमेशा पूलीस मेााइटी मिया दिमाग चलता है। एक लड़की इनडीयन पूलिस में जाकर क्या करेगी। क्या करेगी। ये तेरी इकलोधी बेटी है ना, अगर पुलिस डिपार्पेंट में जाएगी, तो मर्दान की आएगी, तुम्हें तो भाईया बोलते हुए मुझे शर्म आती है, तेरे घर में मैं आया हूँ, मैं पागल हूँ, चाहे कुछ भी हो, हमारी लता आई एस करेगी, चाहे कुछ अगरे बात बनोगे ना, अरे वो सब शड़ो पाले से अस्पितार लेके जलते हैं, चलो, चलो बेटी तो डिशाज करागे घर ले जा सकते हैं ना, ऐसे भी क्या जल्दी है, दो दिन इसको यही रेने दीजे ना, फर्दर कोई कॉम्प्लिकेशन्स ना हूँ, वो हम देखने हैं, हम शाम को आएंगे, चलो भाईया, लता, लता, च्या हो गया था, प्लीज डोंट इस्टब, दर हाँ, डाड़ी मुझसे आईएस कराना चाहते हैं, टाओ जी, आईपीएस के लिए बोल रहे हैं, मुझे भेजने के लिए दोनों के दोनों जिद पकड़े वे, तुमसे मिले कई दिन हो गए हैं, इसलिए उन दोनों को उल्लू बना कर मैं हास्पिटल में भरती हो गई, बह अरे बाप रे, यह सब क्या हो रहा है? आजी सवा में कैसा घुला है, नशासा, नशासा इस नशे में आज तू पहकसा गया हाँ, पहकसा मैं तो चाहू तेरे प्याद के नशे में डूब जाओ, डूब जाओ, बता डूब जाओ इतना ना बहको साजन मेरे तुम संद जाओ, संद जाओ, संद जाओ, संद जाओ, संद जाओ, संद जाओ बाल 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 कब दक तू देगी ताले मुझे, आज बता दे तू इतना मुझे, मस्था ना मौसम ये युम्ला कुजर जाये, शादी करेगी ना जरूर। तेरे इन बातों पे सद के जावा, दू ही है मेरा दिवाना पे है, मेरे ही अंगना में लाएगा बारात, तेरे दिया धड़के जिया, आजा तू बाहो मेरा, और ना मुझे को तड़बा। तेरे ही लेके नम दुल मेरा धड़के ये दियो जातश पे कर दिया है कुरबान, कर दिया है कुरबान, कर दिया है कुरबान। आजी सवा में कैसे घुला है नशासा नशासा। इस निशे में आज तू पहकसा गया, हाँ पहकसा। हुई तंदाना हुई तंदाना मेरा ये जीवन सनंग कदम से कदम मिला के छलेंगे हाँ जीवन की कटगी डगे तुझी से ये कट्टा हूँ आज इक रहा मैं तेरा शाज जहां तु मेरी मुंताज तेरी मोहबत में ताज महर जैसा दूसरा बनावूंगा जरू ऐसा है तुस जनवा ये जो तुझ पे कुरवा तेरी इंग बातों से दिल धड़क जाए बादन की खुश्बू से नशासा छा जाए नशासा ओ नशासा चा जाए नशासा आज इस हावा में कैसे घुला है नशासा नशासा इस नशे में आज तो बेहकसा ने आहां बेहकसा मैं तो चाहू तेरे प्यार के नशे में डूब जाओं डूब जाओं बता डूब जाओं इतना ना पहकोसा जन मेरे तूं समघ जाओ, समघ जाओ, समघ जाओ, समघ जाओ, समघ जाओ क्या हो गया रहे है वहां तुम दोनों पार्क में एक दूसरे के साथ चुछ लड़ा रहे थे ना और मुझे यह इंजेक्शन के उपर इंजेक्शन इंजेक्शन के उपर इंजेक्शन मेरा दिमाग सड़ गया यह क्या क्या रहा है हाथ में क्या वही वही वह इंजेक्शन बेटी लता अब तुम कैसी हो मैं अच्छी हूँ डैडी डॉक्टर ने हमें सारी बाते बता दी है क्या बताया कहीं इंजेक्शन के बात तो नहीं बताई यह इसकी आवाज मर्दानी कैसे हो गई अरे यह हस्पिटल है ना भीया एक बीमारी जाती है तो दूसरी बीमारी आ ज अरे वाबरे मर गया वाव आप्पल क्रेश अरे यह सब तुम्हारे लिए और इंजेक्शन मेरे लिए नहीं नहीं तुम्हारी खाना हम जरा घूम क्या पर नहीं अब यह साड़ी मुझसे पहनी नहीं जा रही है एक काम करो तुम खुद बेट पर लड़ जाओ अरे साड़ पर दो किसी रही देख लिया था उठा की लिजाए लो पर आर है तुम्हारी साड़ी भी नहीं चाहिए तुम्हारा पेट भी नहीं चाहिए ताइम हो गया जल्दी आना बैटे भार्गव नौक्री जॉइन करने से पहले अपने पिता जी को प्रणाम कर ले बैटे भारगव आज तेरी नौक्री का शुब दिन है बैटे जल्दी ये राहव काल चुरू हो जाएगा माँ, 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 क्या हुआ रहे, बताने क्या हो गया इन न, माँ, सुरू, धेर मत करो, इन्हें हस्पतर लेज़ते हैं, चलो, पेशेंट के साथ में यहां कौन है? मैं हूँ सर, वो मेरी माँ है. उनके गरभाशे में फुनसी हो गई है. अगर फॉरण उनका आपरेशन नहीं किया गया, तो वो कैंसर में बदल सकता है. तो फॉरण उनका आपरेशन कीजिये ना? वोल, आपरेशन के लिए 20,000 रुपए खर्च होंगे. वो लाकर जमा करने होंगे. डॉक्टर, इतनी मोटी रखम देना तो दुर की बात है. मैंने और इसने आज तक देखी भी नहीं है. एकदम से इतने सारे पैसे लाना मुश्किल है, डॉक्टर. तो यह अपरेशन नहीं होगा. अपरेशन नहीं हुआ तो मर जाएंगी ना? वो जिये या मरे मुझे कोई चिंता नहीं. मुझे चाहिए सिर्फ पैसे. सर, मुझे पढ़ाई में जो गोल्ड मेडल मिला था, वो मेरे पास में है सर. मैं उसे गिर्वी रखके पैसे लेकर आता हूँ. आप आपरेशन के तियारी कीजिए. तुम्हारे गोल्ड मेडल की बात मैं मानता हूँ. लेकिन तुम वापस आओगे, इसका मैं कैसे यकीन करूँ? सर, मेरे पास ये अपॉइंटमेंट लेटर है. इस लेटर की बिना मैं जॉइंट नहीं कर पाऊंगा. इसे अपने पास रखिए और आपरेशन कीजिए. सॉरी, इसकी डुपलिकेट कॉपी से भी तुम नौकरी जॉइंट कर सकते हो ना? डॉक्टर, ये मेरी बीए की डिगरी है. इसे भी आप रखिए लेकिन मेरी मा की जिंदगी बचा लिजे डॉक्टर, फ्लीज. सॉरी, मिस्टर. डॉक्टर, मेरी युनिवर्सिटी की डिगरी से भी, युनिवर्सिटी से जो गोल्ड मेडल मिला उससे भी, और मेरी नौकरी के अपॉइंट्मेट लेटर से भी, बढ़कर आपके लिए क्या पैसा है? मरीज के प्रांट से ज्यादा आपके लिए पैसे बहुत माईने रखते हैं ना? ये लिजे डॉक्टर, आप लोगों का जमीर तो मर चुका है, कोई मरे या जी आपको कोई फरक नहीं पड़ता है, आपको ये पैसे चाहिए ना, ले लिजे लता, ये क्या कर रहे हो? तुम चिंता मत करो भारगव, पहले इन पैसे से माजी के जिंदिगी बचा लो, माजी को कुछ नहीं होना चाहिए, प्लीज, ये लिजे डॉक्टर ले लिजे डॉक्टर, ये पैसे लेकर जल्दी ऑपरेशन कीजिए, प्लीज, ओके बारगव, माजी की देखभाल के लिए मैं और शंकर यहीं पे रहेंगे, तुम जल्दी जाके नौकरी जॉइन कर ले हाँ यार, अगर तुम वहाँ नहीं पहुचा, तो राजशे करके लोग जबर्दिस्ती वो नौकरी ले लेंगे, तुम जल्दी जाके जॉइन कर ले सर, मेरी मा का अस्पताल में आप इजाज़त दे तो, अच्छा, वहाँ तुम्हारे मा का आप्रेशन है और तुम यहां का कर रहे हो, जाओ जाओ, जल्दी जाओ, थैंक्यू सर, एक्सक्रिज में डॉक्टर, अब भीने कुछ कही जा रहे हैं, आप लाश को ले जा सकते हैं, एक तजार कीजिए, माजी, माजी को कुछ नहीं होगा, मैं समालूंगा, बोलके भारगर को मैंने भेजा, अब जब वो आएगा, तो मैं उसे का जवाब दूंगा, मा, मा, भारगर, माजी की आखरी समय में मैंने तुम्हें कई और भेज़ दिया, मुझे माफ कर दो, लता, बाप का साया तो बहुत पहले से उठ गया था, लेकिन आज हमारे उपर से माप का साया भी उठ गया, भारगर, भाईया, उस नए इंजिनिया ने तुम्हें का साया था, भारगर, जो हमारी वाट लगाई है, उससे तो आप उनका बिजनेस चोपट हो जाएगा, भापरे, तु ये कैसी भाशा बोल रहा है, उसके हाथ तो अपने फैल पे दस्तखित करवाएंगे, शंकर, मा के स्वरगवास होने के बाद, अब तो हम लोग एकदम अनात बनके रह गए हैं, तुने भाई से बढ़कर मुझसे दोस्ती निभाई है, वो दोस्ती क्या जो दुख में काम ना आए, तु अपने मा का शेर बेटा है, तुझे रोना नहीं चाहिए, जिस मा ने मुझे संसार में जनम दिया हो, और जिसे जिन्दगी भर में मा कहके बुलाता रहा, उस मा शब्द को मैं कैसे भूल पाऊंगा, वक्त सारे जखम भर देता है, पहले उनकी अस्थियों का नदी में विसर्जन कर दे, चल, वर्ल्ड वार में मिनाश कैसे हुआ, डॉक्तरों के आविश्कार के कारण, डॉक्तरों के लापरवाई के कारण, डॉक्तर, किसी भी मरीज का बुखार चेक करने के लिए, तुम्हें थर्मा मीटर दिया जाता है, और किसी भी मरीज का शरीर का उपरेशन करने के लिए, तुम्हें अनिस्थीशा देने की जरुद पड़ती है, लेकिन मेरी मा को तुने मारा ये बुलवाने के लिए, मुझे न थर्मा मीटर चाहिए, ना हि बेहोशी की दबा मुझे चाहिए, तेरे चेहरे का पसीना बता रहा है कि तुने मेरी मा का खुन किया है जब मेरी मा के लाज को यहां से ले जाया गया तब मुझे तुम पर शक नहीं हुआ लेकिन चिता के जलने के बाद राक में मुझे ये तुमारी कैची मिली यह केजी जान बूज कर बेट में छोड़ी गई ना उन्हें जान से मारने के लिए येस मुझे मत मारना प्लीज क्यों माथ को सामने देखकर डर लग रहा है लोग तुम जिसे डॉक्टरों को भगवान का दर्जा देते हैं लेकिन तुम лोग हो उनके प्राणों से केलते हो तुम्हें मरना ही होगा कि अर इसलिए तुमने जिस दे रहे हमी से बोली भाली मा का कदपल किया है वैसे हिए जब तक तुम्हें नहीं मारूं गा मेरी मा की आत्मा को शांति नहीं में का do कर एफ मंचे मुझे चोर्दो कि लगवान समझे जाने वाले ऐसे खूनी डक्टरों का खून कर देना चाहिए मेरी मां को जान से मारने वाले को मैं जिन्दा नहीं छोड़ोंगा चोड़ो मुझे मारीज़ों की जानने वाला इतू है वेचार मासूम मरीज़ों का कूण करता आए तू कूण करता है कि इंस्पेक्टर आरसुरसिंग हो में किसी नटंक डॉक्टर का खूण करने के कोश्च की इससर उसे अरेस करके लाए हैं उस लेकर आओ तुम्हारा नाम भारगव उस दिन आपके भाई को बचाने के लिए मुझे सराहा था आज मुझरिम बनाया है यानि तुब खुद को बेगुना समझते हो चीफ इंजिनिर को मानने वाले लोगों को मैंने मारा था और आज गलती करने वाले डाक्टर को मारा है अगर वो निया ओप्रेशन होने के बाद अगर मरीज मर जाता है तो वो खोन नहीं है याने इंसानों को मारने के लिए डॉक्टरों को लाइसंस दिया गया है जैसे लोगों को बीटने के लिए आपके पास लाइसंस है वैसे लोगों को मारने के लिए उनके पास लाइसंस है जज भले ही न मानते हैं कि तुमारी माका डॉक्टर ने खोन किया है तो उसका गवा कौन है मैं हूं किजिएगा DCP साहब यह पॉलीस स्टेशन है मैं विटनस हूं अब पॉलीस ऑफिसर हैं बस इतना ही तो तुम कौनसी गवाही देना चाहती हो गवाय बोलने की नहीं है गवाय का सबूत है ये देखे कैंची, इनकी माका जिस डॉक्टर ने ओपरेशन किया था, उसने कैंची पेट में छोड़ दी, देख लीजे इसी की वज़े से उनकी जान गई, उनकी चिता जलने के बाद राख में से ये मिली, उसका गवा मैं हूँ अब आप ही बोलिए प्रताप राई जी, ऐसे खुनी डाक्टर को मारने का अधिकार क्या हमारे फास में नहीं है, आप इस तरह खामोश के होंगे, मुझे यहां किस दफा में गिरिफ्तार किया जाए, आप यही सोच रहे हैं ना, आप से मैंने बहस कि, इसलिए गानून के मता सब्सक्राविक, दफा 301 के तहट मुझे एरस्ट कर सकते हैं आप, या फिर मैंने एक डॉक्टर का खून करने की कोशिश के उस जुर में, 307 के तहट आप मुझे यहीं ग्रिफ्तार कर सकते हैं, इंस्पेक्टर, यस सर, भार्गव के फियार की फाइल लेके राओ, ओके सर, मिट्रे भार्गव, यू केंगो, थैंक्यो ताउ जी, यह घार नहीं पुलिस टेशन है, आप सॉरी DCP साहब, थैंक्यो बरी मॉस्ट वेलकम, उस लड़के को रिलीज करके तुमने बहुत अच्छा काम किया है, क्योंकि वो राज्च्छे कर, क्यों मुझे देखकर चौंग है, आईए, आईए, नमस्कार, तेरे घर की काफी मेरे लिए हराम है, शबाज, अब तु मेरा छोटा भाई है, मुझे इज़त ना मिलने पर भी कोई प्रावलम नहीं होगी, भानु पसार, लेकिन जिस काम के लिए आया हूँ, अगर वो नहीं हो तो तुम्हें तकलीफ जर लिए क्या हो कानून हाथ में ले लेगा, शबाप, कानून का मूँ बन करके, अब मेरे भाई का मूँ बन करना चाह रहे हो, प्रताब राव जी, उस भारगों पर कौन सी धारा लगा कर उसे बन करना है, तुम चाहो तो मैं तुम्हें बता दू, अगर ऐसे ही धारा लगा ल लगता है बाप बेटे को किसी के नाम याद दे ही रहता, वस इंजिनियर का खोन आज मेरी नदरों में है, और तुम मेरी नदरों में खटक रहे हो, अगर ऐसे ही चलाओगे तो बहुत बुरा हाल होगा, ठीक है, ठीक है, मैं भी देख लूँगा, चल रहे चल, हाँ चल ये भारगव, हम जा रहे हैं, ये क्या कह रहे हो, बचपन में बाप का साया सर से उठ गया, जब मैं बड़ा होके कमाने लाइक बना, तो मा का साया सर से उठ गया, अब मेरे सर से अपना हाथ भी उठाना चाहते हो, ठीक है उठा लो, तुम भी जाओ भारगव, मैं ये नहीं जानता था कि हमारे लिए तुम्हारे मन में इतना सारा प्यार है, आज से मैं और पद्मा यहीं रहेंगे, तेरे पास ही, ठीक है न, शुक्रिया शंकर सुनो भाईया, जिस यही की सीट पर तुम बैठे हो, देखा जाये तो वह हमारी है, ये तो हमारी बदक्रिस्मती है जो तुम उस सीट पर बैठ गए मैं उस कुर्सी पर नीती नियाए के साथ नौकरी करने के लिए बैठा हूँ मंत्रे साब, मैं भी नीती और नियाए के लिए ही अपनी मंत्री की कुर्सी पर बैठा हुआ हूँ, लेकिन आप बैठेंगे पांस साल के लिए, और मैं बैठा हूँ पूरे सैंतिस सालों के हेलो मैं बैटरी नहीं हूं डायनमा हूं आटमेरिक चाल्जेबल भाईया यह क्या आपके सामने मुझे ऐसा बोल रहा है राजनीती आज गालियों के टायर के बरावर हो रही है बैटरी कामू में रखो सुनो भाईया उमर के साथ साथ यह मरदान की ढल जाती है तुम्हारी उमर में मैं भी इनकलाब जिन्दाबाद बोल बोलके पूरे देश को हिलाया करता था लेकिन आज देख लो पार्टियां बदलता फिर रहा हूं समझ गये जो फुटपाद पे थे वह गद्दी पे बैट तुम चाहे किसी पार्टि में रहो या किसी पार्टि से निकल जाओ उससे मुझे फर्क नहीं पड़ता लेकिन मैं यहां पर इमांदारी किनोगरी करना आया हूं मेरा एक-एक मिनिट लोगों की सेवा के लिए बहुत कीमती है इसलिए मेरा टाइम ख़राब न करके यह बता किसी और को किसी और को कैस है ना में कभी डरा हूं ना ही डरूंगा याद रखना जट सौन कि शबाज जैसा नाम है वैसे बातें करके भी जा रहा है यह हो ऐसा बोलके जा रहा है और आपने उसे छोड़ दिया अब आपका सोचना बेकार है अब आप उ कह दिजिए कुछ्टी के पहलवान तुम में से भारगाव कौन है तू है अरे कालिटास या आप आए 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 ना आए उसके टेबल लिये है आप यहां कर बैठिये ना बैठिये बैठिये पैठिये मुझे उससे इस फाइल पर साइन लेने और जमूरे यह लीजे कान है बे तू आए जमूरे कुर्देव ठीक है मैं बताता हूं यह मेरे बॉस है और नाम है कालिटास गले की प्यास बुझाने के लिए हमेशा ताड़ी पीते हैं और अगर गुस्सा आजाए तो लोगों को मार के खोन पीते हैं हाँ है पहला उसकूर्स इस आउट जम जमा के दंदनादन दे धनादन मेरे लोंडे को मारता है अगर ज्यादा चिला आया तो तुझे भी मारूंगा पहली बार मिल रहा हूं इसलिए सराफस से बोल रहा हूं इस फाइल पर अपने साइन कर दें अगर तू अभी यहां से दफा नहीं हुआ ना तो इस फाइल पर तो न एड़े पे तेरे घर में तेरे घर के कमरे में कहां आना है बोल वहां आकर तुझे मारूंगा है जम जमा के धन धना धन शाम को पांच बजे पहाड़ी में पहुंचाओ तब तुम्हें देखेंगे जैसे यह मटकी तूट गई है वैसे ही इसका सर भी भूटेगा चल जाए जोख है नहीं यह सच है कि अधार कि अधार कि मेरी बात सुन भार्गाओ तेरा थोबड़ा देखकर मुझे बहुत तरह सा रहा है इस तरह से रामर का आंत हुआ था और जैसे अभिमन्यू फस गया था अगर ऐसा बोलेगा तो मेरी बैटरी बुरी तरह चार्ज हो जाएगी तेरी बैटरी कैसे डाउन होती है मैं जानता हूँ का सबता हूँ यहाँ कर दो। कर दो कर दो बाता है प्र ड्र घंग कर दो अब देमाने नाथ वे खुचल व कि अपरे रचं फजम फ़ vaan गर है, अरह से अउटर विए वाइखत पिएऽिए, इसाल ग마 शाय है. अरहे, अरह! जींख रढ़त वुम करसे हिए set बाःत है नहां हिकनाद गुरू गुरू पुलिस की गाड़ी आ रही गुरू तो यह निकाल जी ओ नहीं यह अरे दास सुन भाईया से बोलना हमने इसे पकड़ लिया है और मैं इसे लेकर वहां पहुंच रहा हूं जा दिशा लगाओ कहीं दिखाएने देरा यहीं पर उसने गुंडों को मानने के लिए कहा था उसने यहीं की बात की थी क्या बात है तुम हस क्यों रही हो इसे यहां कितनी मुश्किल से उठाके लाया हूं पता है मेरे भाईया ने तुम्हें ये काम सौपा है अपनी खुपसूरती का इस पे जादू डालके इसे अपने जाल में फासने के लिए भाईया ने कहा है ला रहे ओ फाईल दे ये देख इसके साथ में प्यार का जूठा नाटक करके इस फाईल के हर पन्ने पर तुझे हस्ता अक्षर करवाने होंगे चल रहे अजया हुआ है खड़ी थीजलके तो। कि इधर चले जाने जा पास मेरे आऊना दिल धरकने लगा ये पहतने लगा ये अगर तो पुझा जान मेरी आओना पाहों में समाओना मुझ इससे ओ जाने मन ना संभले मन तो इसके प्यास बुझा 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 पानी खर्टा अगदे लगाए ये पानी चम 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 खर्टा सी लागे मस्त जवानी मुझे को तरसाए पानी है प्यास वडाए साजना कोई को कर जत की मेरे जर्मों की प्राव दे बुझा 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 जान मेरी आओना पास मेरी आओना चम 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 रुद्य मस्तानी चम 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 प्यास भड़काए चम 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 दिल नहीं माने चम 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 आजा बहों में अब ना तु तड़ पाओ जाना चम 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 पास तु आजा चम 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 दिल में समाजा चम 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 प्यार है तुझका तू में तो ये मेरी प्यास भड़कादी मेरी तू ही ये प्यास बुझा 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 कि थर चली जाने जाना बाहों में समाओ ना दिल धड़कने लगा ये बहकने लगा तो इसकी प्यास बुझा बुझा, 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 बुझा मैं कौन हूँ, तुम जानते हो? बेहोशी तूटने बल जब अपने सामने मेना तुम्हें देगा, तभी समझ गया, कि तुम कौन हो? ये रोजी, अपनी एक अदा में अच्छे-चो कवशमे कर लेती है, तुम जानते हो? अफ़कोर्स, मैं जानता हूँ यानी मेरे बारे में तुमे अच्छीतरा जानते हो है मा एक रात का मेरा रेट है 10000 रुपेए एक रात का रेट बांद कर जिंदगी भर के लिए खुशियां बटोलना चाहती हो इसमें मेरा क्या कसूर इसमें कसूर तुम्हारा विल्कुल नहीं है ना ही इस देश का है बस तुम्हारे जमीर का है तुम्हें बस फक्र है अपनी सुंदरता पर नास करने का तुमने अपनी जिन्दगी को एक पहली बना दिया है इस समाज को भूलकर इस पेशे को अपना कर तुम जिन्दगी में चाहे किनी भी दौलत कमालो वो मरने पर साथ नहीं जाएगी जब तुम्हारी जवानी ढल जाएगी तुम्हारे चेहरे पर जुरियां आ जाएगी उस वक्त तुम्हें इसका एसास होगा तुम अपनी इस खुबसूरती के बलबूते पर मुझसे इस फाइल के ओपर एक साइन भी नहीं करा पाई कि इस तरह से और कब तक चलेगा खर्चा पानी कम हो गया है उपर से कोई जुगार नहीं है यहां तक कि मेरे दिल की बैटरी भी नहीं चार्ज हो पा रही है बस यहीं समस्थिया है ना तुम्हारी डिक्ष्णरी में जो प्लान नहीं है वैसा प्लान मैं तुम्हें बताओ भाईया उस तरह के अक्लों इंसान को वश में लाने के लिए एक ही रास्ता है लोहा हमेशा लोए को ही काटता है अरे वाह क्या प्लान बताया भाईया भाईये घर में कोई है गया आपको किसे मिलना है यह भारगाओ का गर है ना भाईया घर में नहीं है क्या बात है अरे काम बन गया रहे मैं तो बहुत घबरा रहा था भाईये अंदर ले चल यह समान सभी हां क्यों कुछ नि भैन जी तुम इंटरटेंवेंट देखना जाती बहुत ऊठ्रेज़ा तो भारगाओ ने अरे तुम्हारे भाईया ने मेरे हां तो ही सारा सामान भीज वा याण फ्रिज रेडियो टीवी सी यार भेजा है अंदर ले चलो ना यह सर वो भीजेंगे मुझे तो नहीं बताया अरे यह क्या के रही हो यह कैसा थ्रिल है भाईये यह सारा सामान मेरे घर पहुचा दो मैं साम को घर आऊंगा यह सारा सामान देखकर मेरी भयान अचंबे में पढ़ जाएगी ऐसा तुम्हारे भाईया नहीं बोला भाईये सामान रख दिया क्या करन्ट से चलने वाली सारी चीज़ें आ जानी चाहिए और करंट जाने पर भी चलनी चाहिए इसमें भी एक त्रिल है अब अगर आप इस पे साइन नहीं करेंगी तो मेरा त्रिल हो जाएगा इसलिए साइन कर दीजिए बाप रे अब त्रिल नहीं है भाई ये चल रहे अरे वाँ आजा है कि आज आजहँ अ देखो पादमा यह अच्छी बात नहीं इसका रोजाना मेरी ओट में फ्री में आना आप की बात में मानूगोगी क्या गर फ्री मिल्स फ्री और आज सब कौन लेकर आया है उस आदमी का नाम तो नहीं जानती आपका नाम बोलके सब रखने को कहा मैंने हां खराब है क्या जो अंजान आदमी से जब लिया शंकर इसमें जरूर किसी की चाल है यह काम राज शेखर काई होगा मैंने साइन नहीं किया इसलिए सदानंद के साथ जिख रश्वत में मांगा आयसे इनों नेरिपोर्ट की है條पी भापी यह सारा का सारा वान मेरा ही है बहनि यहारा हाजरी में यहां पर आकर यह सदानंद खुद यह समान छोड़कर गया है मुझे फैंस पर रखारी लाए ऑरॉयो यह सारा का सारा वान तुमनaste मुझे उन सब को खरीद कर पहुचाने की मेरे पार रसीद है मुझे किसी से रिश्वट लेने की जरुद क्या पढ़ गी है इस बारे में मैं बताता हूँ आपने सदानांजी से रिश्वत लेने के लिए बात कही थी सेर जब आप आफिस में इने रिश्वत दिने लगे थे मुझे पैसे नहीं चाहिए सामान खरेट के मेरे घर पहुंचा था मेरे जो छोटी वेहन है वो सामान देखकर बहुत कुछ हो जाएगा तो यह क्या बोल रहा है लुक जाओ लुक जाओ आई से स्टॉप एट हमारे काम में रुकाउट डालते हो चलो पुलिस स्टेशन सर हमारा भार के वैसे नहीं कर सकता सार पीजिक गॉल्ड मेडलिस्ट इमानदार है ऐसा करना तो दूर यह ऐसा सोच पिनी सकता है मुलजिम भारगव ने एक कांट्रेक्ट पास करने के लिए श्री सदानंद जी से रिश्वत मांगी वो भी वस्तूओं के आधार पर यह गवाहों के बयान से साबित हो चुका है इसलिए मुलजिम भारगव को मुजरिम करार देते हुए तीन महिनों की कडी सदा का यह अदालत हुक्म देती है तरव गलिस्ट अब का कारण मैं खुद हूँ मैं ही हूँ पत्मा पत्मा .. चोर दिशे .... दिखे पची पेरी मजे दे भारदू पाया को डिलम पर देरा चोर दिखे.. माँ देरा ये तु क्या बोल रहा है हाँ बर्गव ये चिठिया तुम्हारे पिताजी ने तुम्हारी मा को लिखी हैं सिर्फ इतना ही नहीं तुम्हारे पिताजी इसी जेल में है इसी जेल में येस ठाक और इसी जेल में सजा काट रहे हैं वहां ये तो मैं भी जानता हूं नंबर क्या ह 747 तुमारे ही लिखेवे खत देखकर आश्चर यह हो रहा है तुमारे इन लिखे खतों को पाया तुमारी पत्नी ने यानि मेरी मा ने यानि तुम भार्गव हो तुम मेरे बेटे हो मैं तुमारा बेटा हूँ ऐसा मैंने नहीं कहा उन्हें अपनी मा कहा बस इतना ही जिस दिन से मैं इस जेल में आया हूँ उसी दिन से बस तुम्हारे ही बारे में सोचता रहता हूँ और आज तुम्हें भी इसी जेल में आना पड़ा हाँ आया हूँ लेकिन क्यों तुमसे बतला लेने के लिए मतलब तू किसी का खून करकर नहीं आया हूँ मैं जानबूच कर तुमसे मिलने के लिए इस जेल मैं आया हूँ तुम्हारे गुनाहों की आग में जल जल कर मेरी मान ने खून के आंसुबा आय है मैंने कई बार उन से पूछना चाहा पर उन्होंने कुछ नहीं बताया अपनी सारी बाते मन में रखकर तुम्हारे सारे गुनाहों को छुपा कर उस बैचारी ने दम तोड़ दिया पारवती तब ही से मैं सोच रहा था कि जिसने मेरी मा को धोका दिया उस आदमी को जान से मारने का मौका मिलेगा या नहीं लेकिन मिल गया मेरे इस जेल में रहने पर एक ना एक दिन मेरी मा की आत्मा को शानती मिलेगी तुमसे मिलने पर नहीं तुम्हें मारने के बाद बेटी लता उसे सजा दिलाकर मुझे सांतर्मना देने के लिए आए हो मुझे किसी की जरूरत नहीं अब जाईए देखो बेटी पुलीस आफीसर की हैसियल से मैं अपनी डूटी निवाही है वारना उसके साथ मेरी कोई विक्तिकर दुश्मनी नहीं है बेटी पुलीस वाले हो ना मेरे आशुव का जवाब थोड़ी न दे पाओगे बेटी मैं तुम्हारी खुशी के लिए चेक बुक साइन करके दे देता हूँ तुम कुछ दिनों के लिए हील स्टेशन जाकर आजा डैडी मैं आपकी आँखों का तारा हूँ आप तो ऐसा बोलते थे ना फिर भी आप मुझे बेजना चाहते हैं हाँ बेटी तुम्हें मैं अपनी आखों से कभी दूर नहीं होने देता हूँ लेकिन बेटी तुम्हारी आखों में आशु देखकर मुझे बरदाशन होता है इसलिए उससे जेल भेज दिया गया है इसमें हम क्या कर सकते हैं बारगव को सजा मिलने से में इतनी दुखी नहीं हूँ डाडी कल जब वो जेल से छुटेगा तो सब के सब लोग उसे धुटकारेंगे तब ऐसी हालत में आप क्या करेंगे देखो बेटी अगर तुम ऐसा मानती हो तो उसके जेल से छुटने के बाद समाज में वो सर उठा कर ये इस तरह से तुम खुल उसका नाम रोशन करोगी वो केसी? चीफ इंजिनियर का दामाद बना कर डाडी हाँ बेटी टैंक यू डाडी निशाना चुक गया मार दो बेटे चीर दो मेरा ये दिल तुम्हारे हाथों से मर कर इस दर्द भरी दुनिया से मुझे मुक्ती मिल जाएगी बेटे किस सोच में पढ़ गए बेटे? अगर इसी तरह सोचते रहोगे तो तुम्हारे अंदर का गुस्ता ठंडा हो जाएगा तुम मेरी जान लेना चाहते हो ना उसके लिए सोचो मत जिस बाप ने तुम्हारी मा के साथ धोका किया है उस बाप का मर जाना ही एक मात्र रास्ता है मुझे मार दो उपर जाकर मैं तुम्हारी मा से मिलूंगा लेकिन मेरा खुन करने से पहले एक बार मेरी अंतरात्मा के आवाज सुन दो यानि तुमने कोई गुना नहीं किया ऐसा मुझे विश्वास दिलाना चाहते हो नहीं जिस संस्था का मैं प्रधान था जहां मेरे लिए लोग अपनी जान देने के लिए तयार थे वहां मेरे साथ में क्या हुआ मेरी इमानदारी के बदले उन लोगों ने मुझे किस तरह का इनाम दिया ये तुझे बताना चाहता हूँ पिता की हैसियत से नहीं तुम्हारे सामने इस समय जो ये आदमी खड़ा है वो एक जमाने में गरीबों का मसीहा कहलाता था पर मेरी बदकिस्मती पेटे मेरी मौद तुम्हारे भविश्यों की मार्क दर्शन होगी मैं खुशी खुशी तुम्हारे हाथों मरूँगा भारगव जब तुम बहुत छोटे थे हम जहां रहते थे वहां की जोपड़ियों को खाली कराना चाहता था MP राजशेखर वहां की जोपड़पटी का मैं प्रधान था इसलिए मुझे उसने अपने घर बुलाया उस जोपड़पटी के तुम ही लीडर हो? मैं उनका लीडर नहीं हूँ जोपड़ियों में रहने वालों का प्रधान हूँ तुम्हारी क्या कीमत है और तुम्हारे लोगों की क्या कीमत है इस दुनिया में कोई ऐसा पैदा नहीं हुआ जो मुझे बैसों के बल्बुते खरीद ले तू क्या चीज़ है मैं भी एक ठाकुर हूँ ये लट उठाना मैं भी जानता हूँ क्या कहा तुने तुम्हारे जैसा चाहिए कोई भी लिटर आ जाए मैं उस जोंपड़ पटी को खाली करवा करी रहूंगा और अस्पताल बनवा करी रहूंगा चुपकर सूरज को मुठी में बंद करने की कोशिश मत कर राजशेखर हमारी उस जमीन में से तू एक फुट भी नहीं ले पाएगा याद रखना ये बहुत तो चल रहा है अगे गाड़ी चलो चलो रोको मेरा भी समान रोको अरे ये भी उठाके ले जा ये जनरदन ये सब क्या है ये समान लौरी में क्यों चला रहे हो बात ये है राजशेकर साहब हरे का अथनी को घर खाली करने के लिए 1000 रुपर दे रहे हैं 1000 रुपर में क्या होता है क्यों सही कहा बेटी रोजा तुम यां क्यों खड़ी हो उतना सब नीचे उतारो जब तक वांचवाइं मिलें कोई खाली नहीं करेगा सुनिये सच में वो राजशेकर 55000 देने के रिए मान किया है नहीं पारवती मैंने उन लोगों से जूट बोला है जूट बोला हाँ पैसो के लालच में ही वो लोग घर खाली कर पाएंगे नहीं तो राजश्यकर बहुत कमीना इंसान है बीना पैसो के खाली कराएगा जी हाँ अब दस हजार देंगे तो खाली करेंगे तुने पहले क्यों नहीं बताया तुम कोई खेल ना खेलो इसलिए तु इसके टुकड़े करके नजी में भैज दो अरे बेकार में केस वस्क्यों इसे बोरे में बंद करके माल गाड़ी में ले जाके डाल दो जब तक के लौटकर आएगा उस जेगा हमार आस्पताल बंद करता यार हो जाएगा क्यों औरे जनार्दन सामान गाड़ी में नहीं है तो बेका गया हुआ अभी तक नहीं आया सुब है मिरकार से पैसे लेकर निकला अभी तक नहीं है न Worksा सारे पैसे लेका भाग गया होगा ये जूट है खर कि ऐसा गिरावा काम नहीं करेंगे राजशेखर एक मंत्री होकर ऐसी गिरीवी बात करते हुए तुम्हें शरम नहीं आती कौन चोर है कौन चोर नहीं है यह अभी पता चल जाएगा वेदास जाओ ठाकुर के घर के तलाशिलो कि यह रहें पैसे कि तुम्हारा ठाकुर क्या चीज है लगता है इन पैसों के साथ आज ही गिरा तो भाग जाने वाला था ऐसे इंसान पर भरोसा रुखोगे तो तुम कुत्तों की तरह जी होगे यह लओ जनार्दन यह पैसे यहां के घरों में तुम ही पाठ दो थी कि साब जी तो एप चोर परिवार के साथ क्या किया जाए अब क्या करना है उस घर को आग लगा दो इन दोनों को कहों से बाहर निकाँ दो अज़े बेहुश करके उन लोगों ने एक जगा पर ले जाकर डाल दिया वहां से बच कर मैं अपने लोगों से मिलने के लिए गया लेकिन तब तक सब खत्म हो गया राजशकर ने वो जगा खाली करवा दी जनारधन कहा है ये जान कर मैं उसे मिलने के लिए गया साब जी आप ये क्या बोल रहे हैं हाँ जनारधन तुम अपने बच्ची के साथ यहां आराम से रहो यह यहां मेरा गेस्ट हाउस है जो बड़ा खाली करने के बाद आपने मुझ पर कितनी बड़ी महरवानी की है साब जी राच शेकर मेरी बीवी और बच्चा कहां है अगर जिंदा हुए तो कहीं पर भीग रहे होंगे र अगर मरगए होंगे तो लावारईसों की तरह कहीं सड़े बड़े मुझे तू राजनेता क्या बन गया लोगों के साथ मेरे बीवी बच्चों अगर तू जिन्दा रहा तो ना जाने और कितने लोगों का नाश करेगा। इसलिए इसलिए तुझे चांद से बार दूगा। जाड़। पिकाजी पिकाजी इस तरह से मुझे खुनी बनाया। उस चाकु से काश राज शेकर मर गया होता। तो आज मैं खुशी-खुशी-खुनी बनकर फांसी की सजा स्विकाल लेता। लेकिन मेरे हातों जनारधन मारा गया। और उसकी बच्ची अनाथ हो गई। पिता जी। पेटे। पिता जी। ठाकुर और भारको दोनों बाप एतना ही नहें। उस रोजी के बाप की मौत का कारण आप ही है। और उसमें ठाकुर को फसा कर अपने जेल भिजवाया। यह सब अपने बेटे को बचा दिया। जेल से मुझे इंफरमेशन मिले। भाईया। लगता है हम तो अनों की बैटरी डाउन होने वाली है। अच्छा हुआ आज तो हमारे सामने आ गया। हम तेरी समाधी आज इसी जेल में बनाएंगे। तो देख क्या रहे हो। कोशिच करके देख लो। खच्छा हुआ तो प्प्पच्छा हुआ प्प्प्पवा ध्प्च्छा हुआ जरर ह्प्पदो जर्डा श ह्षए हुआ हुई जयए वरिख्ञ जौ़ Rey जयएो जे तर生 kalo फ़nioिए जोजनों को हुई तो छूई तただ चरिखाशनों कुछू जो चरिग स्जबफ जुभर ते टुछू कई जसे कaggio सभ़्क लोर कि टुछू सब स्बाबगा आप्डार! पिटाजी पिटाजी बेटे भारगव जनारधन मेरे हाथ उसे मारा गये मेरी वज़े से उसकी बच्ची अनाथ हो गई उसकी बच्ची कहां है पता लगा कर उसे सारी बाते बता कर उसको सहारा देगा ऐसा मुझे वचन दे बेटे ठीक है पिटाजी बेटे भार पिटाजी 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 आसु बाहर रहें सर पोनच लीजे सर पुलिस की आँखों से आसु शोबा नहीं देते हैं कुछी दिन पहले इसी समझान धाट में मैंने अपनी मा का दहा संसकार किया था सर और आज यहीं पर पिताजी का दहा संसकार कराओं दोनों का बहरहमी से खून हुआ है यह अन्याई दिन पर दिन बढ़ रहे हैं लेकिन आज मैं मुक्त हो गया हूँ जीते जी अनात बन गया हूँ मगर मिस्टर डी सि पी इमाshotsदारी से जीने वाला यह भारगव जेल में जाने के बाद खूँखार भारगव बन गया है जैसे खिचत्रियों का संहार करने के लिए पुरे संसार का ब्रहमण किया था परश्यराम ने नहीं मिस्टर भर्गव माब आपको खोने का जो दुख होता है मैं अच्छी तरह से जानता हूं पर आवेश में कोई करत फस्रा नहीं लेना चाहिए यह किताबी बाते हैं अन्याई क्रूप से जिनकी बली चड़गी उनका वारी सुमय है और अन्याई करने वाले लोगों की सहायता करके उन्हें बचाने वाले रक्षक आप है मैं संसकारों के बंधन में हूँ आप कानून के बंधन में हैं महरवानी करके आप मेरे मकसद में बाधामट डालिएगा भारगव की केस का क्या हुआ? क्यों? क्या हुआ? इतनी दिल्चस्पी? क्या मैं बोल नहीं सकती? इस में बोलने की क्या जरूरत है? तुझे हर मैने वैसे भी मैं 10,000 रुपे देता आ रहा हूँ ना? जहां भी जरूरत होगी वहां में तुमें भेज दूँगा वैसे मैंने तो आज तक नहीं छुआ ना? अगर मुझे छुओगे भी तो जलके बस्प नहीं हो जाओगे मान लिया ना? बेटी के तरह ही पाला है सगी बेटी होती तो भी ऐसा करवाते चूली! क्यों? खूल खूल गया? पर आए मर्दों के साथ सोने के लिए मेरा इस्तमाल करते हो आज अगर मेरे माता पिता भी जिन्दा होते तो मैं इस दलदल में कभी नफस थी लेकिन तुमने मुझे वी आई पी लोगों का खिलोना बना दिया है सही कहा न? ये क्या जोमन मैं बोले जा रही हो? उस दिन मेरे घर में तुम्हारे बाब का खून हुआ था इसलिए तुम पे तरस खाके पाला पोसान ने तो क्या होता? अच्छा होता कि मैं भी उस दिन मर जाती अच्छा दिन बदिन तुम्हें तो बहुत बदला हो आने लगे हैं प्यारवार का चकर है क्या या किसी और पाटी की जल में फंस गई हो किसी ने मेरी आखों का परदा हटा दिया है अहां और उस महान आदमी का नाम भार्गों है ना जी हां एक बेकसूर इंसान को जेल भिजवा दिया गया फागल उसी बाते मत करो मेरा नाम कोई राजा राजेंदर नहीं है जो तेरी ऐसी बातों में फंस जाओं क्यों रहे तुझे मैंने उस पर नजर रखने के लिए बोला था ना वो बार्गों के जाल में फंस गई है मुझे बताया क्यों नहीं तुझे तो हेलो मैं हूँ बेटी क्या हुआ ताओ जी एक गुद्णियों से भारगवाज जेल से छूट रहा है मुझे को हुआ क्या है सनम तेरे प्यार में मैं चलता रहा है सजनी ऐसी मिली जीवन की कली खिली ये आसमा ये जमी में गए तेरे जड़ में तो और जो लुझे की क्यों लुझे ल्हाँ के तो क्या दो बेदे विदी एक ग्यार में में तो तो अिर वारगवाज रहादा प्रावाज में तो बन्धन दिल पर अब ना किसी का रहा पहरा कोई तेरे मेरे प्यार पे साज नहीं रहा पंची जैसे उड़ते है आकश में तेरे मेरे प्यार की उड़ान में आकश छोटा पड़ा प्यार की कश्ती को साज नहीं इसको पाल लगाएंगे जा है कई आजाए तोपा मुझको हुआ क्या है सनम तेरे प्यार में मैं चलती रही में लगाएंगे के चलती रहीं तोपा यार कि भाएंगे यार को अयां सकत्राएंगे याला लगाम याला लाला याला लगाम मेरे सीने में तूने लगाई है आजा बुछालू में उसको जने मन बाहों में मेरी तुआ साती अब तो सातो जनों का है एक जनम में ये प्यास ना बुछेगी आजा करे एक रा मुझको तो है एक रार हाँ आजा कर ले थोड़ा क्या अब तो ये ना छुटे सातो जन्मों का साथ मुझको हुआ क्या है सजन तिर प्यार में मैं जती रही फेशा जी मैं ऐसी मिली जीवन की काली खिली ये असमों एक जमी मिल गए ढ़ा किरो कि इस सब्सक्राइब वेल्कॉम मिस्टर प्रताप राय मुझे मेरे जनम दिन की बधाई देने के लिए आए हैं आज तुमारा जनम दिन अफकोर्स जेल में जाने से पहले आज के दिन मेरा जनम दिन नहीं था लेकिन जेल की सजा काटने के बाद इस भारगव के लिए आज का दिन नया जनम कहलाएका मिस्टर भारगव कोई निर्दोष विक्ती जेल की सजा काटकर जब बाहर आता है तब उसकी मानसिक हालत क्या होती है ये एक पुलिस आफसर अची तरह जानता है आपके मन में जो आए आप समझिए लेकिन आज से मेरा मकसाद सिर्फ एक रहेगा इंतकाम सर गुद बॉर्निंग सर आज हमारा भारगव छूटने वाला है ना भारगव जेल से छूट भी गया और चला भी गया ताओ जी ये आप क्या बोड़ रहे हैं भारगव छूट के चला गया कहां गया सर वो बहुत गुद्से में था और गुद्से ब इंसान किस और जाता है पता नहीं चलता अरे जल्दी लिकल ना अरे वो जेल से छूट के आएगा तो आपको जान से मार डालेगा मेरे भाई की नौकरी उसने छीन ली है अब अपने आपको समाल लो अरे जल्दी से निकल ले वो कमी मी आखे टपक सकता है जल्दी काली में बैट रहे हैं जब पूरा मामला ठंडा पड़ जागा तब माधु यहां जब तक तक तू भी रही हो अभे अपनी मालकिन को समाल के ले जाना उसी नदरों में ना पड़े जल्दी लिगल्दी अब ना ख्यार में उसने लोगों को भेज दिया ना आखतों कि अम्मा तुझे मारूंगा तो कुई कवा मी नहीं बच जैसंट लेकिन नेरे हाथों से तेरा भच पाना बहुत म्श्किल है क्योंकि तेरा यम्राज तो मै खुद हूँ कि मुझे मार के तुह क्या मिलेगा मुझे माफ कर दो माफ कर दूंगा अगर तुह महार 으ाग कर दूंगा प्रिज में तेरे पाउस सेघ्ञार हम यहीं फ्रीज रपांस से मुझे रिश्वत में मिला था कि है यही बीसीयर रोश टीवी एन पमझे रिश्वत कर दिया था एक येवी फैन है ना जो मैंने तुसों से रिश्वत मैं था थीजिवेसी पी को फोन दरके बता कि मैंने तुझे मारा है यह बोलता हूं अकर आ कर रहे हूं हालो भाई यह नमस्का टीजी मिलता आप मैं सदार्ण बात कर रही हूं यह बाहर मेरे घर में खुशा आया है तुझे मार मार ये कर्शुमर बना रही है पहले भी इस तरह जूट बॉलकर तुमने से जेल भीजवा दिया, आइंदा भोल सभी कभी जूट मत बॉलना क्या कहा? उन्हें विश्वास नहीं हो रही है कर रहे का? मैं अब तुझे रोजाना मारूंगा, कोई यकीद नहीं करेगा अरे बाबने, रोजाना तीजोरी खोल ये फ्रिज, टीवी, वी सी आर, फैन, उसके लिए तुम मुझे पैसे दे रहे हो, ठीक है? और ये तुमने खुद मेरे घर पर आकर मुझे मोटर साइकल खरीदने के लिए पैसे दिये है, ठीक है? अच्छा? जिसके उपर तुमने जूटा आरोप लगा कर केस किया था, उसकी बेटी के लिए डाइमंड नेकलेस के लिए ये पैसे हैं क्यों, जटका कैसा लगा? जोर का जटका, बहुत दीरे से लगाए बाईए चलता हूँ भाईय, ये तो एक ही जटके में सारा महाल ले गया भाईय भाईय कहा है? पता नहीं, मेरे साथ तो नहीं आया आपकी साथ नहीं आया? वो जेल से तो छुट गए ना? आ गया हूँ मैं सिर्फ जेल से छुटाई नहीं हूँ जिस कानून की आखे बंद रहती हैं हाथ बंदे हुए होते हैं अब मैं उसे भी आजाद करूँगा ये सामान मैंने रिश्वत से लिया है ऐसा बोलकर मुझे मेरे इगर में हतकणिया पेनाई गई और अब ये सारा सामान छीन कर लाया हूँ ना ही ये रिश्वत से लिया है और ना ही मुझे कोई पूछेगा कि कहां से आया है तुझ से पूछने वला मैं अभी जिन्दा हूँ तू जो ये सामान लेकर आया है इने मैं अपने घर में नहीं रखूँगा तो आज भी वही भोला शंकर ये आज तक तुन्हें आटो चला कर अपनी पत्नी के लिए एक छोटा सा सोने का जेवर खरीद के दिया है बता और मुझे देख आज जैसे ही मैं जेल से बाहर निकल कर आया अपनी जोटी बहन के लिए ये डैमन का निकलस खरीद कर लेकर आया हूँ और यह मैं किसी रिश्वत में नहीं लाया हूँ खरीदा है भाया यह सब कहां से आया सच्चाई क्या है मैं बता नहीं सकता और अगर मैंने जूट बोला क्यों जूट बोलने से तुम्हें क्या फरक बढ़ जाएगा मैं जेल में सजा काट कर आया हूँ ना एक्सपीरियंस हो गया है तुम्हारा दिमाग पूरी तरह खराब उससे पहले तुम्हें रहा पे लाना होगा चलो लता यह क्या कर रही हो नहीं चलोगे तो मेरी कसम अब चलो अब भरगो बैठो मुझे आपने यहां क्यों बलाया नौकरी के लिए एक बर तुम्हारा इंट्रेव्यू लिया था आज एक और इंट्रेव्यू के लिए बुलाया है मैं आप कोई इंट्रेव्यू नहीं दूंगा ऐसा फैसला कर चुका हूं यह इंट्रेव्यू किसी नौक इससे कभी मुकरता नहीं हूँ भारगव तुमने यह फैसला लिया है उससे तुमारी जिंदीगी बरबाद हो जाएगी जानते हो अच्छी तरह जानता हूं भारगव हाँ रता के पिदाजी एक बड़े उद्यों पती हैं और मैं जेल में रहकर आया हूं लता के तावु ज कि पुझे जो अंजाने में कलती होई है और इसके बद नियुकार कि नज़कर नहीं चाहता हूं जो किछ भी होगा वह मेरे साथ ही होगा लता को मैं सबसे दूर रखना चाहता हूं इसलिए मैंने जो इस तरह का ये फैसला लिया है वो लता के बारे में सोच कर ही लिया है तुम्हारा ऐसा कहनी का मतलब क्या है तुम किसी दूसरे से शादी कर लूँ किसी दूसरे से मैं शादी कर लूँ कितनी अजीब बात है न बाहर गव तुम ये बात मुझसे कre firing अगर मैंने तुमसें से कर ली तो मुझे हमेश्य तुमारी पिकर रहेगी और तुमनें शादी किसी और लड़के के साथ कर ली तो मेरा भी जो मकसद वो पुरह हो जाएगा तो तुम्हेरा क्सद क्या है इस समाज लेने से क्या होगा शादी करने से क्या होगा बीवी घरबार बच्चे और जिन्दगी जो खुशाल बन जाएगी अगर ये सच है तो आपने शादी क्यों नहीं की सर मत चुकाईए सर चुकाने से समस्या का हल नहीं निकलेगा DCP साहब शादी करने से माना कि जिन्दगी खुशाल बनती है मगर बदला लेने पर मन को शांती मिलती है मिस्टर भारगव रोज शेकर मर जाएगे तो इसके परिवार का नाश हो जाएगा लेकिन अगर तुमें कुछ हो गया तो उसे समाज का नाश हो जाएगा हमारे देश को आथ तुम जैसों की बहुत जरूरत है इसलिए मना मत करो इस वक्त मेरे लिए देश से जादा पिता की आत्मा की शांती जरूरी है मैं उसके लिए कुछ भी करूँगा ये आखरी फैसला है मेरा ये फैसला बिलकुल आटल है प्रो मत बेटी चुप हो जाओ इस वक्तों किसी का कहना नहीं मानेगा जब गुस्सा ठंडा हो जाएगा खुद आजाएगा तो नहीं जब इंसान बहुत खुश होता है तो संगीत के बिना नाच नहीं होता है और जब मुख़ा तैयार हो तो अंतरा खुद बन जाता है तुम मेरे लिए फिर से आ गए हो तुमने मुझे नहीं जिन्दगी दिया है मैं किसमत वाला हूँ आज तो खुशी के मारे मैं जूम रहा हूँ आज मैं सारे बंधन तोड़ कर आया हूँ मेरे लिए बंधन तोड़नी की जरूत नहीं तुम ऐसी बाते मत करो, मत करो आज हम दोनों नाचेंगे भी और गाएंगे भी चलो कमान, डान्स आईसे कमान, आज हूँ कमान, इसमयोगे भी आजीव कर आपजनी की घुशी चलो कर आज दो अचिज़ एव रहा हुआ कर आज है कर दो ऴीक कर आज ही तोड़नी मैं रहा हुआ कर दो कर दो आजाओ साजनी प्यार की कर ले आज हम तोनों शुरुवा तू बादल मैं पानी सुन मेरे दिल जानी अब तरसाना पातो आजा बाहो में समा आजाओ साजन प्यार की कर ले आज हम तोनों शुरुवा तू बादल मैं पानी सुन मेरे दिल जानी अब तरसाना पातो आजा बाहो में समा आजन लगाती है साबन ने आजा आजा लगा ले तो मुझको गले ये पानी की बूंदे तेरे बदन पर मुझको तो लगती है शोलासा हो ओ मेरे प्यार सजना लेले बाहो में बुझे आ पुझा दिल की जलन ओ मेरी सजनी पास आ तु मेरे लेलू तुझको बाहो में बुझे जाए दिल की प्यास आजा वो साजन त्यार की करले आज हम दोनो शुरुवा आजा वो साजनी त्यार की करले आज हम दोनो शुरुवा कर दोनो शुरुवा कर दोनो रागों के सागर में गोता लगा ले आज कोई गीत तु गुन गुना संकीत के सागर में मैं तो पड़ी हो आज आएं साजो में संकी जगा सोच ले सजनी सोच ले पिर ना करना मेरे प्यार से इनकार तू तेरे साज समाज तेरे संचो मलो आज ये वाका निकल गया तो लोट किसन कब आए आज आज आवो साजनी प्यार की कर ले आज हम दोनो शुरुवा बद में पानी तक मेरे दिल जानी अब तरसाना पास तो आज आज आवाहो में समा आज आज आओ साजनी प्यार की कर ले आज हम दोनो शुरुवा पारकव ये सब क्या है? रोजी डार्लिंग सुबह सुबह मेरी बाहो में चै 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 ये सब अच्छा नहीं है छोड़ो मुझे भारकव तुमने ऐसा काम करके बेकार में मुझे गुस्सा दिला दिया आएंदा मेरे साथ ऐसा मत करना मैं हाद जोड़कर तुमसे विनती करती हूँ अब तुम जाओ राजशेकर जैसे आदमी को जान से मारना इतना आसान नहीं फिर भी उस काम के लिए मैं तुम्हारी मदद करूँ राजशेकर से तुम्हारी क्या दुश्मनी है उस नीच कमीने की वज़ए से ही मेरे पिता जी की मौद हुई है तुम्हारे पिता का नाम जनादन जौनी राजशेकर ने तुम्हारे पिताजी की मौत की सजा जिसा आत्मी को दिलवाई थी वो आदमी मेरे पिताजी थे हाँ रोजी उन्होंने जेल जाने से पहले तुम्हें ढूडने की बहुत कोशिश की लेकिन तुम उन्हें कहीं नहीं मिली मुझे ढूडा? अब उससे क्या फाइदा? मैं तो अब कहीं की भी नहीं रह पाई मेरी जिन्दगी तो खत्म हो चुकी है मैं राजशेकर से इंतकाम लेना चाहती हूँ ये काम तुम्हारे साथ करना चाहती हूँ तो ये काम करके तुम्हारी पिदाजी की आत्मों को शांती पहुचाएंगे मेरे इस घर में आदमी आया करते हैं लड़कियां कभी नहीं आती खेर बताओ तुम कौन हो? मैं या नाच देखने के लिए नहीं आई हूँ ना ही मौज मस्ती के लिए आई हूँ मुझे मश्वरा देने के लिए आई हो तुम कवेतरी हो मैं कौन हूँ ये सब छोड़ो तुम्हें सलहा देकर समझाने के लिए मैं आई हूँ मैं हमेशा अपने उसुलों पर चला करती हूँ मुझे किसी के सलहा की जरुवत नहीं पड़ती तुम्हारे माथे पे कोई तीसरी आँख नहीं निकली हूँ ये भले ही मेरे माथे पे तीसरी आँख नहीं है इसके बावजूत मेरे खुबसूरती के सामने समझते है नहीं, राम के साथ प्रेम करने वाली सीता हूँ मैं काम वासना के आग में जलने वाली सूर्पन खाये तू मेरे उपर इतना गुस्सा दिखा रही हो, मैंने तुम्हारे साथ ऐसा क्या किया प्यार, और शादी का अगर तुम मतलब जानती होती, तो खुछ जान जाती कि तुने मेरे साथ क्या किया है प्यार, प्यार को पाने के लिए मैं रोजाना कुशिश करती हूँ, पर विफल हो जाती हूँ रही बाद शादी की, मैं तो वो शब भी भूल चुकी हूँ मैं तो इस समय ऐसे मोड पर हूँ, जैसे कोई कटी पतंग हो क्योंकि ये ऐसी जगा है, जहाँ प्यार दिया जाता है, पाया नहीं जाता तुम्हारी आगोश में जो आदमी आते हैं उनकी पत्नियों के आसू, कभी तुमने देखे हैं? तुम भारकव की पत्नी हो, उस सौभागे से तुने मुझे दूर कर दिया मेरी बात सुनिये, पत्नी का पती पर अधिकार होता है, लेकिन जो अभी तुमारा पती नहीं हुआ, उस पर अधिकार कैसा? शाट आप! गुस्सा बहुत करती हो अभी तो तुमारी शादी होनी है, उसके बाद तुम अपना अधिकार जमाना तुम जो मेरे पास आई हुई हो, लेकिन मैंने तो तुमारा प्यार नहीं छीना नाचने वाली के मन में प्यार नहीं होता है, उसे तो बस गस्जुरा चाहिए, नोटों की गड़ी चाहिए और इन सब के बलबूते हर आदमी को अपना बनाने की कोशिश करती है, उनके दिल में प्यार नहीं होता है, लेकिन वो प्यार मेरे दिल में है जब किसी का प्यार छीन जाता है तो दिल जरूर तरबता है दूखी होता है लेकिन दुनिया की कोई ताकत जुदा नहीं कर सकती तो तू क्या है गुंगरू बान के नाचने वाली हे भगवान जेल से राक्षस बनके बाहर आने वाले मेरे भाईया को फिर से मेरा पुराना भाईया बना दू मेरी यही विनिती के भाईया सही रहा पर आ जाएं भारगव की लंबी उमर की मनोकामना करने आये हो उसे तो हम ठिकाने लगाने वाले हैं जड़ा ध्यान से सोचिये बताओ कि हम लोग कौन हैं कौन हो तुम लोग जब खाली होता हूं तब ताड़ी और सुपारी मिलने पर मैं खोन पीताओं सिर्फ इतना ही नहीं लड़किय करना होगा लगता है मेरी बैटरी चार्ज हो गई है अब इसे लेजाना ही ऊस्ते है याई कि आप था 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 रहूंगा अगर नहीं ठूट पाया तो मैं भी मंत्री जी का चोटा भाई नहीं चिंता मत करिए इनका घाव ज्यादा गहरा नहीं है यह सब कैसे हुआ पद्मा वो दास गुंडों को लेकर आया था नहीं पद्मा अगर इससे सब बता दिया तो यह उन्हें जान से मार डालेगा मैं सब समझ यह हो रहे अब तो यह बात मुझे राजशेकर को समझा निया अरे क्यों को शुप करो अब आशप मेरे छोटे भाईया वो जिस तरह से आरा लगता हमें जाल से मार देगा अरे सुन दास उसे वहीं रोक हो द्यान रहे वह आंदर ना आए तो अगाने दो अगाने अन्दर आधर में तुम्हारा सदाना थू भी आने दो अन्दर भी आने पर गाले का अधरवाया को लोगता है उसके डाउन हो गई कर दो क्या अगर दर्वाजा को ला तो बेकर में उस भारगव का करना पड़ेगा तो यह बात है कि अधियो बचालो भई है बचालो कि राश्यकर रुक्चा क्यों मौत को सामने देखका डर पैदा हो गया जब पिस्ताउन निकाल ली यह मौत का डर नहीं है मौत के खाट उताने की राजनीती मेरे उपर गोली चलाने की न तुझ में हिम्मत है और ना ही तेरे अंदर मरदान की है ओसन मेरी भोली भाली मा का खोन करने वाला असली खोनी तू है मेरे पिताजी को मेरी ही आखों के सामने मरवाने वाला भी तू ही है और मेरे लिए जो भाई से भी बढ़कर है शंकर अब अगर उसे भी तुमने मारने कोशिश की तो इस भारगव का असली रूप तुम्हारे सामने आ जाएगा वैसे भी तेरी मौत तो मेरे ही हाँ को लिखी है तेरे पापों का भाणा बोड़ दूँगा अच्छा दिन में सबते देख रहा है यस पैसों के लिए तुमने जिस इंजीनियर को मरवाया उसकी फाइल गरीबों का अस्पताल बना रहा हूं बोलकर फ्राइवेट अस्पताल बनाया उसकी फाइल इन सब का परदा फाश करके तुझे नंगा करूँगा अगर वो फाइल गायव हो जाएगी तो तु हमारा क्या कर लेगा फाइलों को अपने कबजे में करके तुझे मार के तेरे हाथ में नर्क जाने का टिकेट भी दूँगा छोटे उस भारगों के हाथ कोई सबूत नहीं लगने चाहिए सदानन सबोल के गोरोज में जितना पी माल पड़ा है उसे बाहर भीजवा दो तिक है उसके बाद ही क्या करता में भी देख लूँगा ठीक है भीज़िया सब्सक्राव तो यहां से ही सारा सामान ले जा रहा इसका सबूत दे दिया है चल पोली स्टेशन अब चलना यह अच्छी बात नहीं है जेल बंद करने के बाद भी चुपराने को बोल रही है महां जाधा देर नीर्य पाऊंगा भाइए देख लो हो मिनिस्टर का फोन आया होगा उनसे कहना मा पॉली स्टेशन में बंदू किसी होटल से अच्छा खाना विजवाने है चट आप हां हलो मैं हूं मंत्री जी का छोटा भाई बोल रहा हूं क्या बात है क्या बात है मेरी बैटरी फुल चार्ज है तुमने हमारे सदानांद को पकड़ लिया है तो इसमें तुझे क्या है मेरी बैटरी दरसल इस समय पूरी चार्ज में है तेरी बैटरी डाउन करने के लिए चिं अधिकार हमारा है नर्क हमारा है और सजा भी तुम्हारी ही है और यह बापरे ऐसी बाते क्यों कर रहे हो तुम हमारे सदानंद को छोड़ते हो या टेलीफोन पर ही मुझसे बात करते रहोगे अगर तु इस वक्त मेरे सामने होता तो यहीं पर तेरा धोल बजा देता पॉंड चमाके फोन में डिसीपी जी बात सुनकर इंकल चेहरा एक्टम पीला पड़ गया है मेरे डिरेक्ट फोन करने पर कहीं रिकार्ट करके पार्टी पूर्मक के पास न भेज़ते इसलिए मने फोन नहीं किया वो मेरे फोन करने से भी नहीं माना अगर तुम्हें भी खरी- पूरे गाउं को इकठा करने की बात नहीं है हम लोग पूरे गाउं को इकठा करके दास के गुंडों को भीज़वा कर भीड़ में तोड़ फोन मजवा देंगे ओफो इस वक जो तुम बात कर रहे हो तुम्हाई लेवल में जच नहीं रही लोणियों को बस्ते करके उनकी साड़िया खीचना हमाया लेवल है यह क्या कह रहा है रहे लगता है तेरी बैटरी भी चार्ज हो गई है ओफो पॉइंट की बात करो ना अब इसमें पॉइंट क निकल गए तो गड़े मुर्दे निकलेंगे यानि कि हमने जो करोणों का घोटाला किया हो कह रहे हो सिर्फ वही बात नहीं है लोगों की सेवा के लिए सरकार में अर्जी देकर प्राइवेट हस्पताल बनवा कर करोणों की तादात में जो रुपया कमाया है वो साबित कर दिया ना तो आज तक जितना भी पैसा हम लोगों ने कमाया है ना सूच समय तो सरकार में में भरना होगा अरे ऐसे काम में तो हमें गाव वालों का साथ ले रा चाहिए आप चिंदा मत कीजी इंतिसाम भाय कर दूंगा पीज के लग दूंगा जम जमा के चम चमा के कर दो दो मरश है कर दो हो हम ए teu बावई तो हमें पर मत कर दो हमेंगरे लोगं से कर दो हो हमें। ना ना कर दोค़तしか जितन अपमें। है अब बताने के लिए क्या रहे गया है मेरा दिल बुरी तरह से रो रहा है मेरे लोगों के साथ बड़ा अन्य हो रहा है जंता बुरी तरह से टूट चुकी है हमारे गाउं की ऐसी हालत हो गई है महिलाओं की इज़त की सुरक्षा नहीं रही है मेरी बात सुनिये इन सब का जिम रिष्टा है उसे जैल में रखने पर जनता जियेगी या मरेगी कुछ पता नहीं तो आप क्या चाहते हैं अगर उस डी सीपी को डिस्मिस नहीं किया तो मैं अपने मंत्री पसे इस्तिफाद देदूगा तुम क्या कहते हो जो लोग मगरमच के आशुबा हाते हैं उनके बारे हो जाता है तुसे गोली मार देते हैं यह हमारे देश का कानून है I don't want any argument do what I say certainly I will obey your orders लेकिन 24 घंटे के अंदर उस सदानंद को और उसके आगे पीछे लार्ट अपकाने वाले सभी वी आईब्यों को आरश्ट करूंगा नहीं तो I will resign कि इतना बड़ा हाज अब आपने मुझे कुछ बत करना मैं छोटा बच्चा हूँ अब चूजे कहीं के जो कहता हूं कर यह देख यह कैसट ले जाकर राजशेखर को देदे अब देखे न पूरा गाउं तुम्हारे फेवर में होगा बहुत बड़ा फेवर हो गया बहुत बड़ा फेवर हो गया चौविस घंटों के अंदर तुम सब को सलागों के पीचे कर देगा ऐसा टीजीपी ने पुलिस वालों की मीटी में ताल ठोक कर गाए वह यह जो विस घंटे में तो हम हमारे सारे सबूत मिटा देगे न वह यह बया बया चम जम आके चम चम आके रोना बंद कर बता क्या हुआ जब भी इस तरह से रोना शुरू करता है तो समझ लो किसी की अर्थी उठने वाली है यह तो ऐसा बोल के और भी थ्रिल कर रही है उफो बात क्या है बता हम पहले से ही परिशाने उस भारगावने मुझे चूजा बोल के यह कैसे आपको देखने को बेची है दुष्ट लोगों के लिए दुष्टा भिनंदन अरे बापरे यह तो हमारे मुपे गाली दे रहा है इसमें इतनी हिम्मत कहां से आ गई वो तो ठीक है लेकिन उससे गड़े-मुर्दे कहीं बाहर निकल गए तो गड़े-मुर्दे निकलेंगे यानि कि हमने ज देवा के लिए सरकार में अर्जी देकर प्राइवेट अस्पताल बनवाकर करोडों की तादात में जो रुपया कमाया है वो साबित कर दिया ना तो आज तक जितना भी पैसा हम लोगों ने कमाया है ना सूच समय तो सरकार में हमें भरना होगा देख लिया ना डी सी भी प्रताप राय ने तुम्हें सरेंडर होने के लिए 20 गंटे का टाइम दिया है लेकिन मैं तुम्हें सिर्फ 12 गंटे का ही टाइम दे रहा हूँ अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर मुझे दोश मत देना ये कैसे पोली स्टेशन पहुंच जाएगी या मैं खबर मिली है का यह सच है बताइए अब बताने के लिए क्या रह गया है इस देश ने महात्मा गांदी को भी नहीं छोड़ा है जिसने हमें आजादी दिलाई उसी को मार डाला अब मैं क्या कहूं भाईया तुमने कोई अपराध नहीं किया है ऐसा इन सबसे बता कर इनक राज बन जाए यही है ना तुम लोगों की राजनीती यहां मेरे भाईया की मीटिंग चल रही है अपनी बैटरी को काबू में रख अब ज़्यादा चिलाएगा तो मारा जाएगा धंकी किसो दे रहा है इस तरह कि धंकी अपने पिल्लों को दिया कर जरा-जरा सी बात पर क के जरा-जर्णी की कुरसी पर बैटकर तो नहें क्या क्या यह साभित करूंगा और तेरे नीचे से कुरसी निकल का दूल झागिरेगी वहारे सामने इस तरह की ध przepश आपने पास ही है अब तुम क्या करोगे ओरिगनल कैसेत मेरे पास ही उल्लों के पट्छे हर शेकर इस लड़के की बात पर तुम क्या कहते हो मैं निर्दोश हूँ ये साबित करने के लिए मैं तयार हूँ अगर छे गंटे में इसने साबित कर दिया कि मैं अन्याई करता हूँ तो अपने पत से मैं खुद इस तफा दे दूँगा सिर्फ अन्याई ही नहीं ये खूनी है ये भी साबित करूँगा और उसके बाद इसे सारे आम फांसी लगवा कर इसकी लाश को गदे पे रखकर शहर की हर गली में घुमाते हुए शम्शान खाट पहुंचाऊंगा वो जुटे गवा और सबूत इकटा करें उससे पहले में उससे दबोच लूँगा आप लोग यहीं रुकिए छोटे भाईया मेरे काल से हमें पुलीस की मदद लेनी चाहिए इन छे घंटों के अंदर वो जवीन के अंदर समा जाना चाहिए हाँ ठीक है मुझे भरोसा है सर बस आप अलट रहिए भले ही मेरी जान भी क्यों ना चली जाए मैं उसका परदा फास करके ही रहूंगा आप काली दास को पकड़के सलाखों के पीछे डालिए मैं रोजी के पास जाके वो कैसेट लेके आता हूँ जहाद उड़ा रहे हो हां अंकल मुझे तुमसे काम है जी बोलिए अगर मैं डायरेक्ट उस भारगाव का मर्डर करूंगा तो इल्जाम मुझ पर आ जाएगा वो ठीक छे बजे प्रोसी के घर पर आयेगा यह बात मैं जानता हूँ तुम अपने इस रिमोट वाले जहाद से कुछ ऐसे करामा दिखाना कि वो एक्सिटेंट में मर जाए ठीक है अंकल जिसने मेरी नौक्री छीने उसे मैं खुद मारूंगा आप जाएए अंकल बेस्ट अफ लाग थेंक्यों हलो मैं लता बात कर रही हूँ ओ क्या मन में कोई और प्लान आया है जो इस वक्त मुझे फोन किया मुझे ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है मैंने किसी को धोका नहीं दिया है लेकिन सुना है तुने टेप सम्भाल के रखा है जो रेकॉर्ड किया हूँवा टेप है वो मैंने स बाश्ते से हट जाओ राजशेकर अपने लिए तुम्हें इस्तमाल कर रहा है वार्गव को जान से मारना चाहता है तुम भली कैसी भी हो पर तुम चाहो तो भार्गव को राजशेकर से बचा सकती हो अधार यह तुम लोग नहीं बुची से दोन दोने पर और रोजी मैंने तुम्हें कैसे दीती न वह कहा है वह नहीं है नहीं है छोड़ो लेकिन तुम ने उसका किया क्या उसे मैंने जला तेरा यी बदन ही नापाक नहीं है बलके जमीर भी नापाक ही तुन्हें साभित कर दिया है मेरे दिये उस सबूत को पिटा कर तु राजशेकर को बचाना चाहती है ना उसी राजशेकर के घर जाकर मैं सबूत फिर से जुटाऊंगा इस कैसित में रहस्य के साथ साथ तुम्हारी जिन्दगी भी है और तुम्हारी जिन्दगी बचाना मेरा फर्ज है क्या बात है आज बहुत खुछ दिखाई ले रही हो आज कोई खास दिन है क्या खास दिन हो या बेकार के दिन मेरी सिंदगी में क्या मैने रखते हैं तो एक सचाही बता ना तुम्हें मेरे बजपन से पाला है ना तुम्हें मेरे अपर प्यार आता है यह नफरत हो दीक अचानक तुम्हें यह शक्या मुआ दरसल आजकर लोग जिस ठाली में खाते हैं उसी ठाली में छेथ कर देते हैं अगर कोई ऐसा करता है तो ये बात तुम जानो इससे मुझे कर फरक नहीं पड़ता क्या कहां? तुम्हें कोई फरक नहीं पड़ता? नम्हो खरॉम कहीं कि मैंने तुझे पाल पोसकर बढ़ा किया है और आज तु मुझे ही डसने की कोशिश कर रही है भाईया ए आए चाबाज छोटे इन दोनों को ले जाके उसके साथ बांदो रिटी करो भाईया आप तो सिर्फ बैटरी ही नहीं डाइनमो भी चार्ज हो जाएगा तुम लोगों को न्याय दिलाती हो ना अत्याचार करना तो हमारी परंपरा में है जाहां को चलाने के लिए पहले चाहिए होता है और मेरा जो दूश्मन है उसे अपने रास्ते पे लाने के लिए हमारे कभजे में है आज हमारी हवा निकल जाएगी ऐसा क्या हो गया जो इस तरह दोड़ते हुए आ रहे हो पामूली बात नहीं है वह डी सीपी हम सबको पकड़ने के लिए CRP लेके आ रहे हैं अगर उसने यहां पर अपना कदम रख दिया तो हमारा खेल कदम संजो सुन द के लिए मेरी ताओ जी को धोगा देना चाहते हो यहीं तो राजनी ती कहलाती है तुमाही बैटरी में ठीक चाहते हुआ रहे चोटे उस भारगर ने जो टाइम दिया था उसमें 6 गंटे बाकी है इतनी सुन्दर आपसराओं के होते हुए 6 गंटे तो पता भी नहीं बैटरी तो पूरी तरह से डाउन हो चुकी है अब चिल्लाना बंद करना बेखार में क्यों चिल्ला रही है इतनी सुन्दर सुन्दर लखियां सामने रखके इधर उधर की फालतू बातें क्यों कर रहा है एक से भरतनाटें और दूसरी से कथकली क्यों नहीं करवाते हो नहीं नाचोगे तो यह मुह दिखाने के लायक नहीं रहेगी वाद मां को कुछ मत प्रूं मेरे चोटे ने चुकाओ मांदो भाइए एक क्राम करो तुम यहीं रहो वह ओरीजिनल कैसेट कहां छुपाई है मैं देखके आता हूं अरे जाना भाइया इनके यह कपड़े अच को देखना एक नार की शक्ति अपनी शक्ति पर फूल रहा है जो अब रोनी की बारी है आज तो हसले तो बाद में रूएगा आएगा रामा और इस नगरी को आके आग लगाएगा तेरे राद पे फेरेगा तो निवो देख्या रहा है वो राम राज खर्ण भोगा राम राज शुरु होगा राम राज खर्ण भोगा राम राज शुरु होगा हुआ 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 है है वो पूरा मापों से भर गया जिसने अबला की इज़त पर घात डाला वो बर गया पुरे काम का बुरा नतीजा कहते है ज्यानी जावन की लग्तों को चलाने देखो या इस युग का राव ओ तेरी ना पापी रागो पर खिल जाएगा आपादी आज तो हंसरे तो बाद मेर उएगा की उुगा की उएगा की उिहेखो आज मेरे इस नत्यप देख के दिल अपना महला ले ये तिरे जीवन का होगा आफरी मनो रंचन क्रिश्ण जी आए थे आज भी होगा चमतार देख था रह जाएगा तू आज आए सत्के रखवाने सुने तू मेरी एको बाद आज तो हसले तो बाद मेरोईगा आज आए सत्के रुट आए। बाई ये क्यों रे क्या सक मिली कहीं भाई इन लोगों ने मिलकर जोड़दार थ्रिल कर दिया बहिए क्यों रे क्या हुआ वोरिजिनल कैसे हमारे हाथ नहीं लगी जल्दी बता वो बहर को कहा है नहीं बताऊंगी है पहले मैं लड़कियों की इज़त लूटने के सक्षन में था लेकिन आज कल मैं मर्डर भी करने लग गया हूं अगर तु नहीं बताएगी तुम मैं तेरे बदन पर अगर तु अपने लवर की वैटरी सुरक्षित रखना चाहती है तो जल्दी से बता दो बता दे मेरी जानेमन वह भारगाव इस वक्त कहां है राजशी करकी घर में अरे यह कैसा मदाक कर रही है एक काम कीजिए घर फोन लगाई है क्यों भाया कैसे ओब भारगा ओ तो तु है कहां से बोल रहा है तू मेरे घर में घुसा है और मैं तेरे घर में हूं वही जोजी के घर में है ये बात हुई न भाईया उसकी बैटरी फारता हूँ पोन मुझे दो तेरी प्रेमिका लता और तेरी बहन पदमा और तू जिसके घर आता जाता है वही तेरी जूली इस वक्त ये तीनों की तीनों हमारे कबजे में हैं भाईये तू वहां केला बैट के क्या कर रही है सब के बूबर डैसे ही का ऩजए अजान ne सरहां अपम ही लेह को भूस गईान कर, तो तो जो कि ड ही चाह़ च дав luego कि अजए चाहर प्रज़ मुथ सभायब इज भलत से कि तर समययम मुथ storage इब हे नहे कि सबहा हु िना ही फगतानी अ़ित Kr seat झाल झाल कर दो क्षच एक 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 करें है चंड़ या चंड़। कर दोजर झे ठूज हम ऩुम Let कर दो पाद आ कर दोदिब ऑर मिला दो 16 कि लुगटा पार जी कि युगा जड़ में एड कर दो चादा टॉटा जी फिर खम दोगज़ कर दोगर है कर वादा कर दो कर दो कर दो झाल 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 कोपी, आरस्टेप, अमालादा हाण हाण एगा हाण हुआ हुआ हुपए हुआ हiu हुआ हुाँ हुआ शईरmor इए ईबड़ खमेह हुआ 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 प्रोज गाओ प्रोज आज हार गई है भार्गव के सच्छे प्यार की हगदार मैं नहीं हो लता तुम हो रुसी सॉरी मिस्टर भार्गव अपने सगे समंजों से भी जादा अपने कर्तदी को मानता है ये पुलिस आफसर इसलिए मुझे ना चाहते हुए भी हदकड़ी पैनानी पड़ रही है अदालत से बरी होकर जब वो आम जिंदगी जियेगी तभी लता के साथ मेरी शादी होगी झालत से बरी होगी